जय CLC. जैसा कि आप जानते हैं 20 physics पंच जो कि neet के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उनमें से बॉस 6 पंच आपको सॉल्व करवा चुके हैं और उन्हीं की गाइडेंस में जो सातवां पंच है वो हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं physics पंच का सेवन्थ पार्ट, और उसमें जो टॉपिक्स कवर किए जा रहे हैं वो है ग्रेविटेशन और Simple Harmonic Motion, और दोनों ही आप जानते हैं neet के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो आइए, जो पहला क्वेश्चन है इसका उसमें है, ये बिल्कुल थ्योरेटिकल क्वेश्चन है कि समुद्र में जबर तरंगों के उत्पन्न होने का मुख्य कारण क्या है। जो ये टाइडल वेव्स होती हैं इनके उत्पन्न होने का मुख्य रीजन क्या है? तो इसका मुख्य कारण होता है पृथ्वी पर चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल। पृथ्वी पर सन का भी ग्रेविटेशन होता है, मून का भी होता है, पर इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है? ये होता है पृथ्वी पर चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण प्रभाव। ये थ्योरेटिकल है, इसको हमें याद रखना चाहिए, इस पे ज्यादा काम नहीं करना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें देखें आप कि पृथ्वी के चारों ओर परिभ्रमण कर रहे एक उपग्रह पर कार्यरत अभिकेंद्रीय बल तथा उपग्रह पर कार्यरत पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल दोनों का मान F है, तो उपग्रह पर कार्यरत कुल बल कितना है? क्वेश्चन देखो बहुत प्यारा है, इसमें सर्कुलर मोशन का पूरा कॉन्सेप्ट काम आ रहा है। तो पहले मैं उस कॉन्सेप्ट को आपको थोड़ा सा बता दूं। जैसे ध्यान दें आप, मान लो इसी को अपन, अ, देखें तो मान लीजिए पृथ्वी है और पृथ्वी के चारों तरफ ये कोई एक है उपग्रह, इसका मास कितना मान लीजिए स्मॉल एम है। ये पृथ्वी के चारों ओर गति कर रहा है, इसकी मोशन क्या है? सर्कुलर। सर्कुलर मोशन को स्टडी करने का हमारे पास दो आधार है और वो डिपेंड करता है फ्रेम ऑफ रेफरेंस पर। अगर मैं इसको अर्थ के रेस्पेक्ट में स्टडी करता हूं, दूसरा मैं इसके साथ यानी इसी स्मॉल एम के साथ अटैच होकर के फिर स्टडी करता हूं, दो इसके तरीके हो गए। अब इस क्वेश्चन में चूंकि आपको रेफरेंस दिया नहीं है, ध्यान देना अच्छे से, अगर इस प्रकार के प्रश्नों में रेफरेंस नहीं दिया गया हो तो प्यारे बच्चों यहां रेफरेंस हमें अर्थ लेना है।
और अगर लिखा है साथ साथ कि स्मॉल एम के साथ अटैच होते फिर आपको स्टडी करनी है, उस केस में आपको इसके साथ अटैच होते हुए चलना है। आप सुनो, अगर अर्थ की रेस्पेक्ट में आप इस पे स्टडी करेंगे तो ध्यान देना, अर्थ के रेस्पेक्ट में ये स्मॉल एम इस प्रकार से गति कर रहा है, इस पे नेट फोर्स अंदर की तरफ है, जो नेट फोर्स है वही क्या करता है, सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करता है। सेंट्रीपिटल फोर्स वैसे कोई रियल फोर्स नहीं है। यहाँ पे जो अर्थ और सैटेलाइट है उनके बीच लगने वाला ग्रेविटेशन फोर्स ही क्या कर रहा है, वो ही इसको सेंटर की तरफ एक्सेलरेट कर रहा है। ध्यान समझना, यानी अर्थ के सापेक्ष इस पे सेंटर की तरफ जो बल लग रहा है, ध्यान सुनना, ये एफ, ये एफ ही इस पर नेट फोर्स है और यही क्या कर रहा है, इसको सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है। अगर मैं इस स्मॉल एम के साथ अटैच होते फिर चलता हूं तो प्यारे बच्चों उस केस में क्या करते हैं हम लोग, इस स्मॉल एम पे फिर लगता है शूडो फोर्स, जो कि आप कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, वो लगता है कौन सा आपका M V square by R. ध्यान सुनना भाई, M V square by R, ये मान लो यहां से यहां तक डिस्टेंस है, कौन सी आर, बात क्लियर। तो दो इसके तरीके थे, अर्थ की रेस्पेक्ट में और दूसरा स्मॉल एम के साथ अटैच होते हुए। ध्यान सुनना कि अर्थ की रेस्पेक्ट में तो इस पे नेट फोर्स कितना एफ ही है, जो कि ग्रेविटेशन फोर्स है, वो नॉन जीरो है, परंतु स्मॉल एम के साथ अपन चलेंगे तो इस पे नेट फोर्स कितना बच्चों, जीरो। पर मैंने कहा अगर रेफरेंस आपको नहीं लिखा हो प्रश्न में तो अर्थ के सापेक्ष मानना, और अर्थ के सापेक्ष में है तो इस स्मॉल एम पे नेट फोर्स कितना एफ है, जो कि ग्रेविटेशन फोर्स है। ओके, बहुत अच्छे से ध्यान देना है। और ये जहां पर भी क्वेश्चन आता है ना सर्कुलर मोशन का, उन सब में इसी तरह से फॉलो करना है। तो क्वेश्चन जो आपका ये सेकंड है, इसका आंसर कितना बच्चों, सेकंड हो गया एफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट में देखो क्वेश्चन है, किसी विशेष बिंदु पर g का मान 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। यदि यह माने कि पृथ्वी बिना किसी द्रव्यमान हानि के अपने वर्तमान आकार के आधे आकार तक एक समान रूप से अचानक संकुचित होती है, तो अब उस बिंदु पर माना कि पृथ्वी के केंद्र से बिंदु की दूरी संकुचित नहीं होती है, तो g का मान कितना है। प्रश्न क्या है, प्रश्न को पहले समझना। जैसे मान लो ये पृथ्वी है, ठीक है, और पहले मैं पृथ्वी के सरफेस पर, जैसे आप जानते हो पृथ्वी की सरफेस पर, अगर मैं यहां आपसे पूछता हूं तो पृथ्वी की सरफेस पर यहां g का मान कितना होता है, यह है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और इसको फॉर्मूले के रूप में अपन लिखें तो कितना होता है बच्चों, ये होता है G M by R square. यहां पे आर क्या है, इन पृथ्वी के सेंटर और जहां पे आप डिस्कस कर रहे हो उनके बीच की डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस हमारे पास ये है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमने अचानक क्या करा, अर्थ अर्थ को कंप्रेस कर दिया, अर्थ को अपन ने कंप्रेस कर दिया, परंतु जो पॉइंट ऑफ डिस्कशन था, ध्यान सुनना, यानी जो सेंटर वही है, सेंटर वही है, अर्थ को आपने कंप्रेस किया है, पॉइंट उसी बिंदु पर है। अब आप अर्थ को ऐसे मान लो कि कम रेडियस का अधिक डेंसिटी का कोई स्फीयर बन चुका है, पर पॉइंट ऑफ डिस्कशन तो वहीं पर है अभी। जब पॉइंट ऑफ डिस्कशन वही है, इसका मतलब डिस्टेंस तो वही है, मास, अगर इसका मास कितना कैपिटल एम था, इसका मास बच्चों कितना कैपिटल एम है, और ये डिस्टेंस अभी कितनी है, वो तो वो अभी आ रही तो है ना भाई। अब आप ये मान लो कि ये एक, एक तरह से इसका आउटर पॉइंट है, तो आउटर पॉइंट पे वैसे अब मैं इसका जी डैश फाइंड करता हूं, तो जी डैश है कितना बच्चों, ये है जी एम अपॉन कितना आर का स्क्वायर। पर ध्यान दो आर तो अब भी कितना कैपिटल आर ही है, डिस्टेंस पे अपन ने कोई बदलाव नहीं किया है, कैपिटल एम वही है। इसका मतलब इस प्रकार की जो चेंज आपको दे रखी है उसके अकॉर्डिंग जो जी था पहले उतना ही रहेगा। इसका मतलब 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो इसका भी आंसर बच्चों कितना होगा, थर्ड, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो बहुत सिंपल है पर बहुत प्यारा प्रश्न है। ध्यान देना यहाँ पे मास उतना ही है, पॉइंट ऑफ डिस्कशन वही है, केवल आप इसको कंप्रेस कर रहे हो। पहले ये सरफेस पे था, अब वो इसका आउटर पॉइंट हो गया, पर डिपेंडेंस आप जानते हो जी की वो कितनी थी, जैसी थी उसी के अनुसार आपने सोल्व करा, क्वेश्चन आपका सही हो गया। आंसर कितना है इसका, थर्ड। क्वेश्चन आप चलते हैं नेक्स्ट। देखो अगला प्रश्न है बच्चों कि माना कि पृथ्वी के पृष्ठ पर गुरुत्व के कारण त्वरण, पृथ्वी के पृष्ठ पर गुरुत्व के कारण त्वरण का पॉइंट नौ गुना है। तो इसमें आपको दिया क्या है कि G moon is equal to, ये आपको दे रखा है point two times of G earth. Moon की सरफेस पर जी, अर्थ की सरफेस पर जी का कितना पॉइंट टू टाइम्स। चाहे तो इसको अपन ऐसे भी कर सकते हैं ना, क्या जी अर्थ बाई फाइव, पॉइंट आप हटाएंगे तो हमारे पास वैल्यू कितनी, पॉइंट हटा दो कितना दस, तो वन अपॉन फाइव ये हो गया। जी आपको दे रखा है। अब कह रहा है यदि पृथ्वी के पृष्ठ पर एक प्रक्षेप की अधिकतम परास कितनी आर ई है, तो समान वेग के प्रक्षेप के लिए चंद्रमा के पृष्ठ पर अधिकतम परास कितनी होगी। तो आप जानते हैं कि जो रेंज होती है ना, तो रेंज का अगर अपन फॉर्मूला देखें तो आर मैक्सिमम आपको जानकारी है 45 डिग्री होने पर होता है रेंज कैसा मैक्सिमम होता है ना। जैसे इसका फॉर्मूला आपको पता है U square sine two theta upon कितना जी, और मैक्सिमम रेंज के लिए कितना था एंगल 45 डिग्री, तो उसको अपन पुट करेंगे तो हमारे पास ये आई कितनी यू स्क्वायर अपॉन जी आ गई।
अब ये किस पे डिपेंड कर रहा है? वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अब चूंकि हम यहां पे कह रहे हैं प्रश्न में कि u तो वही है, पर आपने g को कन्वर्ट कर दिया, g को बदल दिया, तो g बदला कैसे? आपने जहां पहले पृथ्वी पे आप रेंज फाइंड कर रहे थे, अब किस पे फाइंड कर रहे हो? मून पे कर रहे हो, तो कोई समस्या नहीं है। U यहां बच्चों कौन सा कांस्टेंट है, इसके कांस्टेंट होने पर r proportional to one upon g है, इसका मतलब उसी से अपन आगे बढ़ेंगे, तो r मैक्सिमम प्रोपोर्शनल टू कितना, वन अपॉन जी, और इसी को अपन वन और टू के रूप में सॉल्व करते हैं। तो सीधी सी बात ये है, देखो अगर ऐसे लिख दूं मैं इसमें कि आर डैश अपॉन कितना r is equal to g upon g dash. मैं जी डैश मान रहा हूं किसके लिए? मून के लिए। ये किसके लिए मान रहा हूं? अर्थ के लिए। वैल्यू पुट करूं, देखो ये किसका था? जी अर्थ का, और ये कितना हो गया देखो जी ई अपॉन कितना फाइव। इसको अपन सॉल्व करेंगे, जी जी इस जी कैंसिल, फाइव चला गया ऊपर, इसका मतलब आर डैश हमारे पास कितना आ चुका है फाइव आर. तो जो रेंज मैक्सिमम अर्थ पे थी उसकी कंपेरेबल मून पे कितनी है, पांच गुना है। यानी आप हल्का सा कितनी 45 डिग्री की स्पीड से फेंक रहे हो। अब ऐसा हुआ क्यों, रेंज बढ़ी क्योंकि जी घट गया वहां पर, और जी तो ही वर्टिकल मोशन को कंट्रोल करता है, उसका ऊपर जाना नीचे आना सब कंट्रोल किसके अंडर होता है, जी के अंडर, और जी वहां कम हो चुका है, इसलिए इसकी रेंज कितनी हो गई, पहले से बढ़ गई, यानी ज्यादा हो गई। इसका मतलब यहां इसका आंसर कौन सा बच्चों, फोर्थ आ गया, कोई समस्या नहीं है। अच्छा अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है कि पृथ्वी सतह से टू आर दूरी पर पृथ्वी के आकर्षण बल के कारण वस्तु पर लगने वाला त्वरण कितना होगा, जहां आर पृथ्वी की त्रिज्या है और जी पृथ्वी सतह पर गुरुत्व त्वरण आकर्षण बल के कारण त्वरण है। तो टू आर दूरी पर, सामान्य से क्वेश्चन है। जैसे अगर अपन थोड़ा सा इसमें काम करें तो अर्थ की सरफेस पे जी होता क्या है, अर्थ की सरफेस पे जी कितना होता है, जैसे जी वैसे है क्या, गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र तीव्रता ही तो है। जिस प्रकार से इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ते हैं, किसी कंडक्टिंग स्फीयर के बाहर सरफेस पे किस प्रकार से अपन ई निकालते हैं, वैसे ही तो होता है ये। यानी इस जी बोलो इसको चाहिए, इसको आई जी बोल दो, बात तो ये की है इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशनल फील्ड। तो जैसे मान लो ये स्फीयर है एक, इसकी सरफेस पर आप निकालते हो, आप इसके आउटर वाले पॉइंट पे निकालते हो, तो यहां जी कितना होता है आउटर पे, ये होता है G M by R square. और सरफेस पे जी, यहां सरफेस पे जी कितना होता है, ये बेटे जी ये है G M by R square. बस तो आपसे पूछा कहां पर है, देखो अर्थ की सतह से टू आर दूरी, सरफेस से टू आर, सरफेस से कितना टू आर डिस्टेंस पे, तो सेंटर से दूरी कितनी हुई, टू आर प्लस कितना आर, थ्री आर हो गया ना। तो आप इस फॉर्मूले से फाइंड कर लो ना, कहां दिक्कत है। जैसे मैं निकालता हूं इसमें जी डैश अर्थ से बाहर, तो जी एम तो उतना ही है, आर बेटे से कितना हो गया थ्री आर, और इसका अपन करें स्क्वायर, क्या हुआ थ्री आर, ओके कोई समस्या नहीं है। अब थ्री आर का अपन करें स्क्वायर बच्चों, कितना हुआ जी एम अपॉन कितना नाइन आर स्क्वायर, और G M by R square क्या था सरफेस का फील्ड, तो ये आपका आंसर हो गया जी अपॉन नाइन। ओके, बिल्कुल सरल सा क्वेश्चन है, केवल अर्थ के बाहर के बिंदु पे आपको जी पूछा है, इसलिए आपका आंसर कितना हो गया फर्स्ट जी बाय नाइन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो अगले क्वेश्चन में ये है क्वेश्चन कि द्रव्यमान वितरण के कारण अक्ष दिशा में गुरुत्व क्षेत्र दे रखा है अपने को E is equal to K upon x की पावर थ्री, जहां के क्या कांस्टेंट है। यदि अनंत पर गुरुत्व विभव शून्य माने तो दूरी अक्ष पर इसका मान कितना होगा। तो ये सामान्य सा एक V यानी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल और ग्रेविटेशनल फील्ड के बीच का सामान्य रिलेशन का प्रश्न है। तो जैसा कि आप जानते हो कि हमें यहां पे निकालना क्या है गुरुत्व विभव, तो इसमें dV is equal to minus समाकलन या इंटीग्रेशन कौन सा E, और ये x की टर्म में है तो कर दो E dx, और इसका हमें करना है प्रॉपर इंटीग्रेशन। ध्यान दो आप, क्वेश्चन साफ कह रहा है अनंत पर गुरुत्व विभव कितना है बच्चों शून्य। तो अनंत पे अगर पोटेंशियल जीरो है तो आपको पूछा है कि x दूरी पर इसका वोल्टेज कितना है या पोटेंशियल कितना, वो आपको फाइंड करना है। ओके, वैल्यू पुट कर रहा हूं देखो इसकी वहां पर इस समय। तो इंटीग्रेशन E हमें क्या दे रखा है k अपॉन x की पावर थ्री, ये लो साहब k अपॉन x की power three into D x, बस लिमिट वापिस पुट कर दूं कौन सी इनफाइनाइट टू, ये लो साहब x। अब हमें सिर्फ इसका करना है इंटीग्रेशन, चलो कर देते हैं। dv का कितना होता है v, तो बच्चों हुआ कितना v minus zero is equal to, यहां हमारे पास है माइनस, तो पहले से मैं k को ले लूं बाहर, देखो तो माइनस का k, k कांस्टेंट था इसके लिए बाहर ले लिया, x की पावर थ्री हमारे पास है, इसको ले जाए ऊपर ऊपर तो माइनस थ्री हो गया। चलो इसको मैं अलग से कर दूं यहाँ पे सॉल्व, यह है x की पावर माइनस का थ्री डी एक्स, तो इसका अपन करेंगे समाकलन इंटीग्रेशन, तो कितना दो x की पावर माइनस का तीन प्लस एक अपॉन माइनस का तीन प्लस एक, तो कितना x की पावर माइनस का टू अपॉन माइनस का टू, माइनस है उसको अपन ऊपर लाएंगे, तो इसका हमें जो मिलेगा आंसर क्या मिला देखो, माइनस का बन गया ये आपका one upon two x square.
सही बोल रहे हो, समझ रहे हो? बोलो। X की पावर माइनस का थ्री इंटू डी एक्स, क्या x की पावर माइनस का तीन प्लस एक, तो x की पावर माइनस का दो उसको नीचे ले गया ना, तो x की पावर प्लस की टू हो गई नीचे जाने पर, और नीचे क्या था माइनस का two plus one, sorry minus का थ्री प्लस वन, तो ये भी बन गया। इसलिए मैं अब इसको रिप्लेस कर दूं, देखो तो माइनस का के और हमारे पास इसका आया इंटीग्रेशन कितना, minus one upon two x square, yellow. और कहां से कहां तक बच्चों, बोलो बोलो, कहां से कहां तक है, इनफाइनाइट टू एक्स। बस इस माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, क्या प्लस हो चुका। अब हमारे पास वैल्यू कितने है देखो, ये हो चुकी है, टू को बाहर ले लेता हूं, देखो ये है के बाई टू और वन अपॉन एक्स स्क्वायर, और इसकी लिमिट कितनी है, इनफाइनाइट टू एक्स। अब इसको ओपन करेंगे आप तो one upon x square minus कितना, वन अपॉन एक्स के स्थान पे लिखेंगे इनफाइनाइट, और वन अपॉन इनफाइनाइट का स्क्वायर कितना हुआ, जीरो। इसलिए इसका आपको वैल्यू क्या मिलने वाला है, वन अपॉन एक्स स्क्वायर। इसको आप इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आंसर आएगा के अपॉन टू एक्स स्क्वायर। क्या आया, के अपॉन टू एक्स स्क्वायर। तो ये लो साहब आंसर फोर्थ। तो एक छोटा सा यहाँ पे इंटीग्रेशन था, आसानी से आप कर सकते हो। आप देखना इसमें जितने भी क्वेश्चन है बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, और वो सारे के सारे लगभग है वो neet में या इस प्रकार की जो एग्जाम्स हैं उनमें पूछे जा रहे हैं। तो मेरे हिसाब से क्वेश्चन आपको समझ में आ गया, बढ़े आगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं अपन, क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन सेवन है देखो, पृथ्वी से किसी पिंड का पलायन वेग पृथ्वी के द्रव्यमान एम, इसके माध्य घनत्व रो, इसकी त्रिज्या कितनी आर, और गुरुत्वाकर्षण नियतांक कितना जी पर डिपेंड करता है। अतः पलायन वेग के लिए सूत्र क्या है? तो पलायन वेग के लिए अपन थोड़ा सा काम कर लें पहले। जैसे देखो पलायन वेग होता क्या है, मान लो ये कोई अर्थ सरफेस, यहां पे कोई एक बॉडी, उसका मास कितना स्मॉल एम है, ओके। मुझे इस बॉडी को करना है यहां से एस्केप करना है। एस्केप मतलब है कि हम इसको ऊर्ध्वाधर ऊपर की तरफ कम से कम कितना वेग दें जिससे कि बॉडी क्या करे, ये अर्थ की ग्रेविटी लिमिट यानी जहां जी जीरो है, जिसको अपन मानते हैं क्या इनफाइनाइट, उसको पार करे। पार भी कैसे बच्चों, जस्ट we कितने जीरो से, यानी इसकी ग्रेविटी लिमिट को शून्य वेग से पार करने के लिए हमें कम से कम कितना वेग देना पड़ता है, उसको हम कहते हैं एस्केप स्पीड, और वो इस पे आपको देना पड़ेगा। और वो कैसे, एक तरह से आप देखो अपन इस पे एक्सटर्नल वर्क डन कर रहे हैं, बाहर से कार्य कर रहे हैं। तो ये है क्या कि अपने पास स्मॉल एम का एक पार्टिकल था या कोई मान लो ऑब्जेक्ट था, वो पड़ा था अर्थ की सरफेस पे, इसको यहां से अपने को बाहर निकालना है। तो पहले देखो एक तरह से बाहर निकालना मतलब वह कि इसको ये बाहर क्यों निकाल रहे हैं अपन, पहले से बाउंड है, और जहां बाउंड है इसका मतलब इसकी कोई बाइंडिंग एनर्जी है। तो आप जानते हैं इसकी जो बाइंडिंग एनर्जी है वो वैसे होती क्या है, minus of total mechanical energy. अब चूंकि मैकेनिकल वैसे है क्या, पोटेंशियल प्लस काइनेटिक, चूंकि यहां पे है खुद कैसा रेस्ट में, इसके पास ओनली कौन सी काइनेटिक एनर्जी है या पोटेंशियल कुछ भी नहीं है इसके पास। बोलो बोलो, ध्यान दो अच्छे से। ये एक है क्या, मास और अर्थ सिस्टम है, एक टू पार्टिकल सिस्टम है, इसके पास पोटेंशियल तो है बट रेस्ट होने से इसके पास कोई काइनेटिक एनर्जी नहीं है। तो इसके, इसका मतलब ये हुआ कि कर दो यहां पर माइनस का कितना यू, इसकी पोटेंशियल ही क्या है, इसकी मैकेनिकल एनर्जी है। और पोटेंशियल कितनी है देखो, वो है minus into minus G capital M small M by R. Minus को माइनस से मल्टीप्लाई करो तो हमारे पास वैल्यू कितनी आई, G capital M small M by R. ये इसके पास क्या है, पोटेंशियल थी, और उससे अपन निकाल रहे इसकी बाइंडिंग एनर्जी। यानी अगर इतनी एनर्जी इसको अपन बाहर से प्रोवाइड कर दें तो ये बॉडी क्या कर सकती है, ये अर्थ की ग्रेविटी लिमिट को पार कर सकती है। अब ये जो एनर्जी होती है कौन सी, बाइंडिंग एनर्जी, ये हम इस ऑब्जेक्ट को कैसे प्रोवाइड कर रहे हैं, ये हम प्रोवाइड कर रहे हैं बच्चों काइनेटिक एनर्जी दे करके, इसको स्पीड दे करके। अब मैं इस m को m से उड़ा दूं तो हमारे पास इसका जो VE आया बच्चों वो कितना है, two G capital M by R इसका रूट। ये सारे कांस्टेंट है, इनकी वैल्यू पर रखते हैं तो करीब करीब इसकी वैल्यू कितनी, 11.2 ये किलोमीटर पर सेकंड आती है। और अक्सर हम यहाँ गलती कर बैठते हैं, ये किलोमीटर पर सेकंड में है, किलोमीटर पर आवर में नहीं, वो तो बहुत कम स्पीड होती है, उससे कहीं एस्केपिंग संभव नहीं है। अब इसको अपन जब चेंज करते हैं ना कई प्रकार से, तो देखो जो हमारे पास इसका ये एस्केप स्पीड है VE बराबर कितना, देखो two G M by R इसका रूट। यदि इसमें आप जी एम की वैल्यू पुट करें कितनी, जी इंटू आर स्क्वायर, तो उसको रखने से देखो जी आर स्क्वायर, एक आर से आर कैंसिल हो गया, तो हमारे पास इससे वैल्यू आई कौन सी देखो टू जी आर. अगर मैं ओनली इस एम की वैल्यू पुट करूं कितनी, रो इंटू कितना four by three pi R cube, ये वैल्यू आप पुट करेंगे तो इसको रखने के पश्चात देखो फोर इंटू कितना एट हो गया, आर की पावर थ्री यहां रखोगे तो एक पावर इससे कैंसिल हो गई, तो इससे बाहर कितना हुआ आर और रूट ऑफ कितना eight by three pi rho g. इस तरह से हमारे पास इसके तीन फॉर्मूले हैं। और क्वेश्चंस neet में 2017-18 के आसपास जो क्वेश्चंस आ रहे हैं ना, वो इस पे डिपेंडेंस क्या आ रहे हैं कि दो प्लानेट हैं, उनसे हमें बॉडीज को एस्केप करना है तो उसमें प्लान जो इसकी एस्केप स्पीड है उसका रेशियो कितना है, तो रेशियो आप निकालोगे ना, तो अगर कहीं पर भी किसी दो प्लानिट की तुलना करते समय मास कांस्टेंट है तो एस्केप स्पीड कैसे वन अपॉन रूट आर पे डिपेंड करेगी। कहीं लिखा है कि उनका जी कांस्टेंट है, उस केस में वी ई कैसा है, रूट आर के प्रोपोर्शनल हो जाएगी। और कहीं आपको दे रखा हो कि दोनों कैसे हैं, सेम मटेरियल के हैं, तो बच्चों वी ई कैसा आर के प्रोपोर्शनल हो गया। तो ये सारे फॉर्मूले आपको अच्छे से आने चाहिए। अब जैसे देखो जो क्वेश्चन था हमारा, उसमें आपसे पूछा गया था एस्केप स्पीड, तो आपको देखो उसमें कौन सा आंसर मिल रहा है, ये रहा वी कौन सा R root of eight by three pi rho g, ये तो इसका आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट, कोई समस्या नहीं है, यानी बहुत आसानी से कर सकते हो। पर इसके आंसर जो है ना वो जो आप देख पा रहे हैं बिल्कुल सिंपल है, फॉर्मूले तीन थे अपने बना लिए, ठीक है, बढ़ते हैं आगे। तो चलो क्वेश्चन एट, यहां है question, four particles each of mass capital M are located at the vertices of a square with side L. The gravitational potential due to this at the center of the square is. तो क्वेश्चन है बहुत प्यारा, जैसे ये मान लो कोई एक स्क्वायर है और इस स्क्वायर के वर्टिसेस यानी कोनों पर हमने इक्वल मासेस रखे हुए हैं और ईच मास कितना कैपिटल एम है। जो स्क्वायर है बेटे जी उसका साइड कितना रखा अपने को एल, और आपसे पूछा क्या है इसके सेंटर पे, सेंटर पे टोटल ग्रेविटेशनल पोटेंशियल क्या है। अब क्वेश्चन देखो यहां पर हो सकता है कि आपको इसके सेंटर पे या तो पूछे कौन सा इजी या आपसे पूछे कौन सा वीजी। फर्क क्या है, इजी जो है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है और वीजी क्या है बच्चों, पोटेंशियल है, वो है एक स्केलर क्वांटिटी है। यहां पे आपको वेक्टर सम करना पड़ेगा और इस वाले में आपको करना पड़ेगा सिंपल एल्जेब्रिक सम। तो वीजी आपको जो फाइंड करना है तो वीजी जो नेट होगा वो है कितना, जितने पार्टिकल्स हैं बच्चों यहाँ तो मास सारे कैसे इक्वल हैं और सेंटर जो है वो सारे पार्टिकल्स के लिए कैसा सिमेट्रिक डिस्टेंस पर है, सेम डिस्टेंस पर है। और आप जानते हैं अगर ये एल डिस्टेंस है तो ये डिस्टेंस कितनी हुई, ये भी सबको पता है डिस्टेंस कितने, देखो ये एल एल तो रूट टू एल, उसका भी हाफ, तो ये होती कितनी है L by root two distance होती है, कोई समस्या नहीं है। तो ये सेंटर सारे पार्टिकल्स का सिमेट्रिक पॉइंट है, बिल्कुल उसके सेंटर पे जितना पोटेंशियल इसका है बच्चों उतना ही इसका, उतना ही इसका, उतना ही इसका। तो एक तरह से मैं इसको ऐसे कर दूंगा कि फोर we one, एक पार्टिकल ने जितना पोटेंशियल बनाया है उसका फोर टाइम्स करते ही आपको इसके सेंटर पे टोटल पोटेंशियल मिल जाएगा। अब ये V1 कितना है तो आपको पता है, जैसे मान लो ये कोई एक पॉइंट मास है कैपिटल एम, इस पॉइंट मास से आर डिस्टेंस पे यहाँ पे पोटेंशियल कितना होता है, तो इस पॉइंट पे पोटेंशियल होता है बच्चों Vg is equal to minus का कितना जी एम बाई आर, जिसमें m ये है जिस पार्टिकल ने, जिस पॉइंट मास ने प्रोड्यूस करा उसका मास, उस स्मॉल आर है डिस्कसिंग पॉइंट और इसके सेंटर मास के बीच की डिस्टेंस। इस तरह से आप इसे निकालेंगे। पर ये है कैसी बेटी जी, नेगेटिव है, है कैसी ये, नेगेटिव है। और किसके रेफरेंस में है, इनफाइनाइट के रेफरेंस में। इनफाइनाइट पे पोटेंशियल जीरो होने पर ये कितना वीजी माइनस का जीएम बाई आर होता है। आपको इश्यू है ही नहीं, अब तो आपको वैल्यू पुट करने देखो, तो फोर तो पहले से है ऑलरेडी, तो लिखो माइनस का कितना जी कैपिटल एम अपॉन ये डिस्टेंस कितनी है एक पार्टिकल की, एल अपॉन रूट टू, ये लो साहब एल अपॉन रूट टू। अब इसको ओनली सॉल्व करना है, रूट टू ऊपर चला गया, तो हमारे पास वैल्यू कितनी है देखो, माइनस का फोर रूट टू और जी एम बाई एल। यदि इस फोर को आप इसके अंदर लेना चाहते हो रूट के, तो इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, और फोर का स्क्वायर बच्चों कितना होता है सिक्सटीन, उसको दो से मल्टीप्लाई कर दो कितना हुआ बत्तीस, तो इसका आंसर कितना माइनस बत्तीस जी, माइनस रूट ऑफ बत्तीस जी एम बाई एल। एक बार फिर लिख दो यहाँ देखो, जो इसका वीजी हमारे पास आया माइनस रूट ऑफ थर्टी टू और ये जी एम बाई एल। तो देखते हैं आंसर कौन सा देखो, minus thirty two G M by L. Minus का भी यहाँ इंपॉर्टेंस देखो, यहाँ दोनों ऑप्शन है, माइनस का भी है और कौन सा प्लस का भी है, तो आप सही आंसर कौन सा देंगे, फर्स्ट। ओके, तो बहुत अच्छे से क्वेश्चन है। पर अगर मान लो आपसे पूछे कि इसके सेंटर पे रिजल्टेंट इंटेंसिटी कितनी है, वो तो बच्चों क्या होती है, वेक्टर क्वांटिटी होती है। उस केस में देखो इस कैपिटल एम का यहाँ वीजी किस तरफ, इजी इस तरफ, उतना ही इसका इस तरफ, दोनों आपस में कैंसिल। इस कैपिटल एम का जितना इजी इस तरफ उतना ही इसका इस तरफ, दोनों आपस में कैंसिल। तो इसके सेंटर पे रिजल्टेंट इंटेंसिटी कितनी है, जीरो, बट इसके सेंटर पे रिजल्टेंट वीजी कैसा है, नॉन जीरो, बट है कैसा, नेगेटिव। अब ये आपका कंप्लीट आंसर हो जाएगा, चाहे कैसे क्वेश्चन आयो आप इसको सॉल्व कर सकते हो। ओके, तो अपन चलते हैं क्वेश्चन नाइन्थ पे। तो नाइन देखो आप, यदि ग्रहों ए तथा बी की त्रिज्याओं का अनुपात कितना के वन, दो ग्रह हैं उनकी रेडियस का रेशियो आपको दे रखा है के वन। मान लो दो प्लानेट है तो उसको मैं ऐसे कह रहा हूं कि फर्स्ट की रेडियस कितनी आर वन है, दूसरे कितनी है are to, और उसका रेशियो आपको क्या दे दिया के वन, मतलब के वन बाई वन कर रहा हूं। फिर कह रहा है कि उन पर गुरुत्व के कारण त्वरण का अनुपात कितना है के टू, यानी जी वन और जी टू, वो आपको दे दिया के टू। बस ये है रेशियो ऑफ रेडियस, ये है इसका ratio of acceleration due to gravity. और दो है प्लैनेट कौन से, ए और बी, कोई समस्या नहीं है। तो उनके पलायन वेगों का अनुपात ज्ञात कीजिए। अभी हमने डिस्कस किया था कि अभी आप क्या दे रहे हैं, दो प्लैनेट्स के हमारे पास रेडियस भी है बच्चों और कौन सा जी है। जब आर और जी दोनों दे रखे हैं तो आपको वही फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा जिसमें दोनों आ जाएं। तो आ जाओ साहब, जैसे ये वी एस्केप स्पीड कितना था बोलो, root of two G R. अब कोई समस्या नहीं है, मैं लिखूं इसको we one या we to या V A upon V B, yellow साहब वी वन और by V two is equal to root of कितना G one by G two, G one by G two है क्या बच्चों, के टू इन टू क्या है R one by R two कितना है के वन, येलो हो चुका है तो क्वेश्चन। तो दोनों की एस्केप स्पीड का रेशियो कितना हुआ, root of K one into K two, root of K one into K two. अगर अब ये क्वेश्चन आपको फॉर्मूले से करना ही है, इसमें कोई कॉन्सेप्ट तो लगना ही नहीं है, बताओ। तो बहुत सरल सरल है, आप physics पंच से इसमें क्वेश्चन करेंगे तो डेफिनेट रूप से मेरा ये मानना है कि जो बीस हमने आपको पंच दिया ना, अगर उनको अच्छे से कॉन्सेप्ट के साथ आप कर लेते हो ना, तो neet में इनके आसपास ही प्रश्न आते हैं, बाहर से क्वेश्चन नहीं आते हैं। पर शर्त है कि जो कॉन्सेप्ट इसमें काम में ले गए हैं वो सारे आपको करने चाहिए। चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन टेंथ पर। और क्वेश्चन टेंथ क्या कह रहा है देखो, यदि एक उपग्रह में परिभ्रमण काल कितना टी है, परिभ्रमण काल घूम रहा है, उसका दे रखा है समय कितना कैपिटल टी, तो गतिज ऊर्जा निम्न में से किसके अनुक्रमानुपाती होती है। चलो देखो इसको भी, मान लो ये कोई एक प्लानेट है, इस प्लानेट के चारों तरफ ये कोई उपग्रह मूव कर रहा है, इसका मास मान लो कैपिटल एम, ये डिस्टेंस मान लो कितनी स्मॉल are और ये मास कितना है स्मॉल एम, ये इसके चारों ओर मूव कर रहा है और इसकी ऑर्बिटल स्पीड कितनी है वी। जानते हो आपने पढ़ा होगा सैटेलाइट, तो उसमें जो वी होता है वो कितना होता है, देखो root G M by small R. तो आप यहां से देख पा रहे हो कि जो इसकी ऑर्बिटल स्पीड है किसकी, सैटेलाइट की, वो किस पे डिपेंड कर रही है, किस पे डिपेंड कर रही है, गौर करें आप, ये मास किसका, मास ऑफ प्लानेट, बट ये जो ऑर्बिट की रेडियस है उस पर डिपेंड कर रही है। आप रेडियस को बढ़ाएंगे तो इसकी स्पीड कम हो जाएगी, जीएम तो कांस्टेंट है तो बदल रही ना अपन। तो इससे आपने क्या देखा, इससे हम ये देख पा रहे हैं कि v है proportional to one upon root R.
V proportional to one upon root R, कोई समस्या नहीं। यदि इसका स्क्वायर कर दो बच्चों तो वी स्क्वायर प्रोपोर्शनल टू कितना हो गया, वन बाई आर हो गया। यहां तक कोई समस्या नहीं है। पर आपको इसमें क्या दे रखा है, यदि एक सैटेलाइट जिसका परिभ्रमण काल कितना कैपिटल टी है तो काइनेटिक एनर्जी किसके समानुपाती है वो आपको देखना है। तो अब देखो कि मैं आपसे पूछूं कि इसकी स्पीड कितनी वी है, मास इसका स्मॉल एम, तो बच्चों इसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी आई, के बराबर हाफ एम वी स्क्वायर। अब देखो ये किसके समानुपाती है, वी स्क्वायर के, और देखो वी स्क्वायर किसके समानुपाती, वन अपॉन आर के, ये लो वन अपॉन आर। अब आर कैसे टाइम पीरियड पे डिपेंड करती है, तो आ जाओ किस पे, केपलर्स लॉ पे। आप जानते हैं केपलर्स लॉ के अकॉर्डिंग टाइम जो है या टाइम पीरियड है उसका स्क्वायर वो इन दोनों के सेंटर के बीच की डिस्टेंस है उसकी पावर थ्री के होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो आर की पावर थ्री जब टी स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है तो आर बच्चों किस पे डिपेंड करा, टी की पावर दो बटा तीन। बस अब इस आर के स्थान पे आप क्या रिप्लेस कर सकते हो, तो अब आ जाओ लाइन पे, के जो कि प्रोपोर्शनल था वन अपॉन कितना आर के, और इसके स्थान पे मैं क्या लिखता हूं तो वन अपॉन आर है, तो वन अपॉन कितना, यह है बच्चों टी की पावर दो बटा तीन। इसको अपन यहां से लगे ऊपर तो पावर क्या हो जाएगी माइनस, तो डिपेंडेंस चेक कर लो, के है प्रोपोर्शनल टू टी की power minus two by three, तो ऑप्शन देखो ये आपका फोर्थ ऑप्शन हो गया। बहुत ही प्यारा प्रश्न है, सारे प्रकार की चीजें इसमें इन्वॉल्व हो रही है, किस तरह से इसकी स्पीड आर पे डिपेंड कर रही है, फिर आर कैसे टी पे डिपेंड कर रहा है, और फिर के किस प्रकार से टी पे डिपेंड कर रहा है, बिल्कुल मिक्स होने के बाद का क्वेश्चन है। ठीक है, चलो फिर बढ़ते हैं क्वेश्चन इलेवेंथ पे। इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा देखो, एक उपग्रह को पृथ्वी के चारों ओर आर त्रिज्या की वर्ती कक्षा में प्रक्षेपित किया जाता है और दूसरे उपग्रह को 1.02 आर त्रिज्या की वर्ती कक्षा में प्रक्षेपित किया जाता है, तो दोनों उपग्रहों के आवर्तकालों में परसेंटेज चेंज कितना है? बिल्कुल सही साहब। A satellite is launched into a circular orbit of radius capital R around Earth, while a second satellite is launched into an orbit of radius 1.02 R. दो सैटेलाइट हैं, दोनों की रेडियस कैसी है, डिफरेंट है। रेडियस कौन सी, सर्कुलर पाथ की। अब सुनो, जैसा कि आप जानते हो इसमें केपलर्स लॉ के अकॉर्डिंग जो टाइम पीरियड होता है ना उसका स्क्वायर किस पे डिपेंड करता है, जो रेडियस होती है उसकी पावर कितनी, थ्री बाई टू पर। सही बात है, सॉरी वापस देखें अपन, मान लो ये कोई प्लानेट और इसके चारों ओर कोई स्मॉल एम मास का सैटेलाइट है, वो मूव कर रहा है, जिसका पाथ कैसा होता है अपन जानते हैं, उसकी ऑर्बिट कैसी होती है, इलिप्टिकल होती है केपलर्स लॉ के अकॉर्डिंग। अब ये मास स्मॉल एम है, इसके चारों तरफ मूव कर रहा है, ये मास कितना कैपिटल एम है। तो क्वेश्चन क्या कर रहा है कि जो उपग्रह है पृथ्वी के चारों ओर कैपिटल आर रेडियस की सर्कुलर ऑर्बिट में मूव कर रहा है, पहले इसकी रेडियस कितनी है, कैपिटल आर है, और दूसरा एक सैटेलाइट और है उसकी रेडियस कितनी है, वो है आर डैश, जो कि है कितने देखो 1.02 आर, थोड़ी सी उससे ज्यादा है आर की टर्म में। वैसे तो आर बहुत बड़ा होता है इसलिए ज्यादा है डिस्टेंस, पर आर की टर्म में आपको कैसा फील हो रहा है कि हल्का सा चेंज है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये फर्स्ट सैटेलाइट है, ये कौन सा आपका सेकंड सैटेलाइट है, और आपको पूछा है इनके टाइम पीरियड में क्या चेंज हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। केपलर्स लॉ इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो केपलर्स लॉ के अकॉर्डिंग आप देखो कि टी स्क्वायर प्रोपोर्शनल कितना है, अब ये आर की पावर 3, मैं यहां से निकालता हूं टी, तो टी हुआ प्रोपोर्शनल टू आर की पावर कितना थ्री बाई टू। अब चूंकि आर की टर्म में बहुत कम चेंज आई, इसलिए इसको अपन बदल लें किसमें, फ्रैक्शनल चेंज में, और फ्रैक्शनल चेंज के बाद इसको बदल लें किसमें, परसेंटेज चेंज में। तो उस केस में इसकी पावर कितनी, तो 1 है ना, तो मैं इसको लिखूं बच्चों delta T upon T into कितना 100 इज इक्वल टू, इसको अपन यहां से आगे लें थ्री बाई टू इंटू कितना, ये delta R by R into 100। ये क्या है, percentage change in time period है, ये आपसे पूछा गया है और ये इसका वैल्यू है। अब सुनो, डेल्टा आर क्या है, इन दोनों ऑर्बिट की रेडियस है, उनका डिफरेंस। तो देखो डेल्टा आर हमारे पास कितना आएगा, यदि इसमें से इसको माइनस कर दूं, 1.02 आर में से आर को माइनस करता हूं तो कितना 0.02 आर बचा। तो इसको लिखूं देखो मैं थ्री बाई टू इंटू इसकी वैल्यू तो कितनी आई, ये है 0.02 R upon R into 100, R से आर कैंसिल, आर से आर कैंसिल। इस 0.02 को हम करें 100 से मल्टीप्लाई तो कितना हो गया 2, यानी इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 हुआ और 2 से बच्चों 2 कैंसिल हो गया, तो आपका आंसर आया कितना 3%। क्या हुआ 3%, कोई इश्यू नहीं है। देखो आंसर कौन सा है, येलो फोर्थ हो गया इजीली। अब ये सब कॉन्सेप्ट हैं, इस पे क्वेश्चन आते ही रहते हैं, इससे आप बच नहीं सकते, ये तो करने पड़ेंगे बच्चों। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट पे।
तो क्वेश्चन 12, ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा बार रिपीटेड क्वेश्चन है neet या इस प्रकार की मेडिकल एग्जाम्स में। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, इसको भी चेक कर लें। क्वेश्चन कह रहा है suppose the gravitational force varies inversely as the nth power of distance. तो इस पहले लाइन का अगर मैं लिखूं रिजल्ट, तो ये कह रहा है कि फोर्स जो है वो डिस्टेंस है उसकी nth power के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। यदि इसको ऐसे लिख दूं मैं, क्या F बराबर कितना K अपॉन R की पावर n, कोई समस्या नहीं है, सही से लिखा जा रहा है आराम से, ठीक है। फर्स्ट लाइन का रिजल्ट आपने लिख दिया। Then the time period of a planet in circular orbit of radius capital R round the sun will be proportional to. अब पूछा है कि जो टाइम पीरियड है उस सैटेलाइट का वो किस प्रकार से डिपेंड करता है। तो सर्कुलर मोशन जहां पर भी आती है, हम तो ये जानते हैं, देखो कि मान लो ये कोई था प्लानेट, इसके अराउंड कोई सैटेलाइट मूव कर रहा है, सर्कुलर मोशन कर रहा है, इस पे लग रहा है सेंटर की तरफ फोर्स। अगर मैं इसको पढ़ता हूं अर्थ के रेस्पेक्ट पे, तो मैं कहता हूं कि इस पे लगा जो ग्रेविटेशन फोर्स है वो क्या प्रदान करता है, वो इसको सेंट्रीपिटल फोर्स प्रदान करता है। यदि साथ घूमते हुए पढ़ता हूं तो क्या लगा दूंगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। ध्यान देना, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तभी आप अप्लाई कर पाएंगे जब आप इसके साथ रहते हुए स्टडी करते हो। बिल्कुल अलग अलग इसकी कहानी होती है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आपके physics का। अब सुनो, देखो यहां आपसे पूछा है टाइम पीरियड, तो अगर मैं इसके साथ रहते हुए स्टडी करता हूं ना, तो मैं क्या करता हूं, अंदर तो फोर्स क्या लगा के अपॉन कर दूं आर की पावर एन, बाहर लग गया कौन सा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। अब उसमें हमारे पास स्पीड के टर्म में भी है, ओमेगा के टर्म में भी है, टाइम पीरियड के टर्म में भी है, तो जो चाहिए वो ले लो बस सीधे से। ज्यादा एक बार फिर कन्वर्ट करते हो, बाद में पहले वी निकालते हो फिर टी निकालते हो, ऐसे मत करो। यदि आपको यहां निकालना है टाइम पीरियड, तो आप जानते हैं, देखो मैं लिखूं इसको एम आर ओमेगा स्क्वायर, इसको बदल लो आप यहीं पर ही, कितना एम आर, ये हुआ कितना 4 pi square upon T square, ये लो। तो इसमें टाइम पीरियड के टर्म में आपका फोर्स आ गया। अब साथ मूव करते मैं स्टडी करता हूं, जितना फोर्स इसके अंदर उतना फोर्स कैसा बाहर है, ये आपस में बैलेंस कर रहे हैं, इनको आप बैलेंस कर दो। तो बैलेंस आप इसको करेंगे तो देखो अपने पास वैल्यू आई क्या कि के अपॉन आर की power n is equal to, ये हो गया आपका M R four pi square by T square. आपको टी पूछा है, इस टी को ऊपर ले जाऊं, बाकी सब उधर ले जाऊं, और मुझे सिर्फ टी की आर पे डिपेंडेंस चेक करनी है। तो देखो इससे मैं सॉल्व करता हूं तो मेरे पास टी स्क्वायर किसके प्रोपोर्शनल है, ये आर की पावर एन है, यहाँ पे आर है, दोनों ऊपर चले गए, दोनों के बेस से मैं तो एन प्लस वन हो गया, यानी ये हुआ आर की पावर एन प्लस वन। बस ये तो है। यदि आपको इसमें फाइंड करना होता कि टाइम पीरियड, तो ये किस पे डिपेंड करेगा, आर की power n plus one by two. और इस पे सीधे प्रश्न आ रहे हैं, लास्ट ईयर या इससे पहले वाले neet में क्वेश्चन आ रखा है, उसमें दे रखा है कि अगर फोर्स, ध्यान सुने, अगर force F proportional to R की पावर माइनस का फाइव बाई टू है तो उस कंडीशन में टाइम पीरियड आर पे कैसे डिपेंड करेगा। तो देखो यहाँ अपने पास एन कितना, मैं इसको ऐसे लिखता हूं ना, वन अपॉन कितना आर की पावर फाइव बाई टू, तो हमारे पास एन कितना आ गया, ये हो चुका फाइव बाई टू, इसको पुट कर दो, सॉल्व कर दो बस। पर इसमें ध्यान देना, यहां क्वेश्चन में डिपेंडेंस आपकी वी के साथ पूछ सकते हैं, ओमेगा की पूछ सकते हैं, जो पूछे वही। मान लो मैं लिखूं ना यहाँ वी के रूप में, तो M V square upon R, V के रूप में निकाल लो आप, जिसका पूछे उसी पे काम करना है। ओके, अब चलते हैं इसके आंसर देख लेते हैं क्या है। तो बताओ क्या इसका आंसर आया, R N plus one by two, first इसका आंसर सही है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन थर्टीन। थर्टीन वाला क्वेश्चन भी बहुत प्यारा क्वेश्चन है और ये हमें याद रखना चाहिए, इस पे समय हमें जाया नहीं करना चाहिए। वैसे इससे बात जुड़ी बातें बहुत शानदार हैं जो बताऊं आपको मैं। देखो कि <clears throat> मान लो ये अर्थ है, अर्थ की सरफेस से मैं किसी ऑब्जेक्ट को दे रहा हूं प्रोजेक्शन वेलोसिटी, प्रक्षेपण वेग। ये जो वेलोसिटी है वीपी, मैं इसको ले रहा हूं के इंटू वीई, के यहाँ पे कोई कांस्टेंट है, हो सकता है के का मान कितना एक के बराबर हो, एक से कम हो, इस तरह से वैल्यू हो सकती है। तो अगर मैं यहाँ इस वीपी को देता हूं और वीपी के रूप में जो अब इसमें जो एच आएगी वो अपन यहाँ फाइंड कर लें। अब देखो पूरी प्रोसेस है, मैकेनिकल एनर्जी का कंजर्वेशन अप्लाई करके आप इसका एच निकाल सकते हो। तो जो एच हमें यहाँ मिलेगी, जो एच यहाँ मिलेगी हमें वो है कितना वीपी स्क्वायर अपॉन कितना वीई स्क्वायर माइनस कौन सा वीपी स्क्वायर इंटू आर, ये आपको वैल्यू मिल जाएगी। अब इस फॉर्मूले में अगर आप वीपी के स्थान पे क्या के वीई पुट करोगे, ध्यान सुनना, अगर मैं इसको ऐसे पुट कर दूं, ऐसे करने पर जो आपको वैल्यू यहां मिलेगी एच की, वो मिलेगी आपको कितनी, K square into R upon कितना वन माइनस के स्क्वायर। अब ये एच है क्या, अर्थ की सरफेस से हाइट है, इसी में अगर सेंटर से डिस्टेंस हो तो उसको अपन स्मॉल are के रूप में लेते हैं, उसके रूप में ज्ञात करेंगे तो आई एच है, तो मैं आर अगर निकालता हूं वो है कितना आर प्लस एच, इसकी वैल्यू यहां पुट करके सोल्व करता हूं तब मेरे पास वैल्यू आती है, यही आती है, वो आती है कितनी R upon one minus K square. हम सबको ये जो फॉर्मूला है स्मॉल are वाला सेंटर से डिस्टेंस का, तो ये तो था आपका आंसर ये है, पर अब इसकी जो नीड है एग्जाम के लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके लिए आपको सेंटर से डिस्टेंस का फॉर्मूला बहुत इजी है, कितना R is equal to capital R upon one minus कितना के स्क्वायर। अब इसमें के क्या है वो दे रखा है, इसको आप यूज करके क्वेश्चन सा वो सॉल्व कर सकते हो, बड़ा काम का है।
अब देखो इसमें यहां तीन केस पॉसिबल हो सकते हैं। यदि k का मान एक से कम है या k का मान कितना है एक के बराबर है, k का मान कितना एक से ज्यादा है। यदि k का मान एक से कम है तो प्रॉपर ये फॉर्मूले काम आ रहे हैं, क्वेश्चन आप कर लीजिएगा। यहां इस केस में कभी भी ऑब्जेक्ट अर्थ की ग्रेविटी लिमिट को क्रॉस नहीं करेगी, परंतु k अगर एक है तो जस्ट क्या है, ये एस्केप मोड में है, अर्थ की ग्रेविटी लिमिट को ठीक क्रॉस करने वाली है, पर निकलने के पश्चात उसकी स्पीड कितनी, जीरो है। पर ये जो है ना k is equal to sorry k one से ज्यादा होने पर इस केस में क्या होगा कि मान लो ये इसकी ग्रेविटी लिमिट है, यहां g कितना है, जीरो है, इसी को हम बोलते हैं इनफाइनाइट। तो अगर आप यहां से इस बॉडी को थ्रो कर रहे हैं जिसकी स्पीड कितनी है, k मोर देन एक वाली है, तो अब देखो इनफाइनाइट को पार करते समय अब इस ऑब्जेक्ट के पास या एस्केपिंग बॉडी के पास नॉन जीरो स्पीड होगी, यानी अब यहां इसको क्रॉस करने के ठीक बाद उसके पास एक स्पीड है जिसको मैं कह रहा हूं we infinite, पर बेटे जी वो है कितना, नॉन जीरो है। अब यहां पे पूरे केसेस में आप देखें तो हमारे पास तीन स्पीड है, कौन सी, एक एस्केप स्पीड, एक वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन और एक कौन सी इनफाइनाइट को पार करते समय स्पीड है, ये कौन सी आपकी we infinite. अब ये तो तय है कि आप यहां जो स्पीड देते हो वो हमेशा सबसे बड़ी होती है। अब इसमें पूरी प्रोसेस है, उसमें मैं नहीं जा रहा हूं। यहां मैं कह रहा हूं तीन मेरे पास स्पीड है, एक तो कौन सी वीपी है, एक कौन सा है we infinite और एक है बच्चों कौन सा वीई। हम वीपी दे रहे हैं उसी का हिस्सा कुछ ये है और कुछ रिमेनिंग पार्ट से बाहर निकल रही है, तो डेफिनेट है वीपी का मान वी इनफाइनाइट से बड़ा होगा, इससे भी बड़ा होगा। तो याद करने के लिए आप ऐसे कर लो कि वीपी जो है उसका स्क्वायर है वो कौन सा वी इनफाइनाइट का स्क्वायर प्लस कौन सा वी आपका, मैं कर दूं कौन सा वी, ये ई के स्क्वायर के सम के बराबर है। ये फॉर्मूला अच्छे से काम में ले लो और क्वेश्चंस करो। यहां आपको निकालना वी इनफाइनाइट, तो क्या करें, इसको इधर ले आओ, तो वीपी स्क्वायर माइनस कौन सा वी स्क्वायर और फिर इसका रूट कर दोगे तो वी आपका इनफाइनाइट आ जाएगा। बहुत सिंपल सा है। तो ये चीजें आपको आनी चाहिए। तो अब आंसर देखें अपन, आइए। सतह से महत्तम ऊंचाई, सरफेस से ऊंचाई कितनी थी, तो कितनी थी देखो, सतह से ऊंचाई थी K square R upon one minus K square. ये लो, पूछता कि सेंटर से कितनी है, तो उस केस में उसका यहां पे कोई आंसर नहीं दे रखा है, पर आंसर क्या था, R upon one minus K square. बोलो, कहीं कोई समस्या नहीं है, आराम से इसको आप सॉल्व कर सकते हो। तो अपन ने क्वेश्चन करा कौन सा, थर्टीन। अब बढ़ते हैं आगे फोर्टीन। फोर्टीन क्या करा देखो, एक कण माध्य स्थिति से सरल आवर्त गति कर गति आरंभ करता है। यदि इसका आयाम कितना ए है, आवर्तकाल कितना टी है, तो वह समय जिस पर इसकी चाल अधिकतम चाल की आधी होने पर, जिस पर इसकी चाल मैक्सिमम स्पीड कैसी आधी है, तो विस्थापन कितना होगा, विस्थापन कितना होगा।
तो देखो इसमें भी मैं एक चीज आप बताऊं, जैसे जो Simple Harmonic Motion होती है उसका जब आप पढ़ते हो ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन, तो हम क्या मानते हैं कि कोई पार्टिकल है, मान लो कि कोई पार्टिकल है यहां पर, वो पार्टिकल सर्कल पे मूव कर रहा है। आप यहां लगा दो कोई सोर्स ऑफ लाइट, लाइट इस पे यहां ऐसे गिर रही है मान लो, और इसका जो डायमीटर है वहां लगा दें अपन क्या एक फोटोग्राफी कोई प्लेट लगा दें, या ऐसे मान लो कि यहाँ इस प्रकार की अपन कोई व्यवस्था कर दें जिससे कि इस पार्टिकल की यहाँ शेडो छाया बन जाए। तो अगर ये पार्टिकल मान लो पहले यहाँ है तो इसकी छाया यहाँ पर है, जब यहाँ पार्टिकल है मुंह इस तरफ कर रहा है, छाया इसकी यहाँ बन गई, जब यहाँ तो इसकी छाया यहाँ बन गई, यहाँ तो यहाँ बन गई। जब ये पार्टिकल यहाँ पे सर्कुलर पाथ में मूव करता हुआ यहाँ पहुंचता है उस समय इसकी छाया ऊपर से नीचे से कहाँ यहाँ पहुंच गई, पर जैसे पार्टिकल यहाँ से नीचे आ रहा है तो इसकी छाया वापस कहाँ नीचे आ गई, फिर ये यहाँ से यहाँ गया तो छाया इसकी यहाँ से यहाँ गई, फिर यहाँ से यहाँ गया छाया यहाँ से यहाँ चली गई। तो यहाँ मैं दो चीजें शो कर रहा हूं, एक तो है इसमें प्रोजेक्शन, एक क्या इसमें जो, अ, मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट। तो आप ध्यान देना यहाँ पे पार्टिकल तो क्या शो कर रहा है, सर्कुलर मोशन, बट इसका जो प्रोजेक्शन है इस डायमीटर पे वो यहाँ पे देखो पार्टिकल जा रहा है, आ रहा है, फिर जा रहा है और आ रहा है। यहाँ जो इसका प्रोजेक्शन है वो क्या करता है, वो Simple Harmonic Motion शो कर रहा है, पार्टिकल शो नहीं कर रहा है। और ये सिर्फ ज्योमेट्रिकल समझने के लिए अपन इसको तैयार कर रहे हैं। अब यहाँ जैसे मैं स्टार्ट करता हूं इस पे मोशन इस पॉइंट से, तो आप इसमें एंगल शो करते हो, तो मान लो ये जीरो डिग्री का है, इसको मैं कह दूं कितना, यहाँ ठीक मिड वाला कितना थर्टी का, फिर फोर्टी फाइव है, सिक्सटी है, नाइन्टी है, फिर आप यहाँ वन ट्वेंटी है, वन थर्टी फाइव है, वन फिफ्टी है, कितना वन एटी है, वापिस वन टू टेन है, दो सौ पच्चीस है, दो सौ चालीस है, दो सौ सत्तर है, तीन सौ है, तीन सौ पंद्रह है, तीन सौ तीस है और कितना तीन सौ साठ है। एक पूरा चक्कर हो गया। अब चूंकि Simple Harmonic Motion शो कौन कर रहा है, पार्टिकल। मैं उस पार्टिकल की जो मोशन, सॉरी यहां कौन कर रहा है, इसका शेडो, इसकी छाया कर रही है, मैं उसको यहां थोड़ा सा अलग रूप में ले रहा हूं। देखो उस पर थोड़ा ध्यान देना। मान लो पहले पार्टिकल यहां था, वो गया इस तरफ, वापिस आया, इधर गया, वापिस आया, ये बन गया कंप्लीट साइकिल। मैं इस मोशन को चूंकि है तो स्ट्रेट लाइन पे, यहां जो इसकी प्रोजेक्शन है वो कहां मोशन कर रही है, इसकी छाया कैसे मोशन कर रही है स्ट्रेट लाइन पे, पर उसको समझने के लिए मैं ऐसे कर रहा हूं कि पहले पार्टिकल जा रहा है, फिर पार्टिकल वापस आ रहा है, फिर इस तरफ गया और फिर वापस यहां गया। ये है इसका कंप्लीट एक साइकिल है। इस एक कंप्लीट साइकिल में आप देखो एक पार्ट इसका बता रहा हूं, ये जीरो डिग्री का एंगल है, यहां मान लो कितना तीस डिग्री, यहां कितना मान लीजिए पैंतालीस, ये सिक्सटी और ये कितना है नाइंटी डिग्री। यहां इसका डिस्प्लेसमेंट कितना x इक्वल टू जीरो है, ये कौन सा है x इक्वल टू आपका प्लस का a, ये एम्पलीट्यूड है, और ये कितना है x is equal to minus का a। तो ये प्लस a से माइनस a के बीच क्या कर रहा है, Simple Harmonic Motion शो कर रहा है। पार्टिकल यहां से गया, वापिस आया, वापिस आया। तो अगर यहां से अपन स्टार्ट करते हैं पार्टिकल मोशन, तो यहां से जाकर के वापिस आ रहा है, तो आपको साफ नजर आ रहा है यहाँ एक साइकिल में इसने टोटल डिस्टेंस कितनी कवर करी। देखो ये यहां से यहां तक कि ए है, तो टू ए, थ्री ए और four A. Distance travelled by particle कितनी फोर ए है, बट इसका डिस्प्लेसमेंट कितना बच्चों जीरो। ये भी जानते हो आप कि एक साइकिल को पूरा करने में कितना समय लगता है, कैपिटल टी लगता है। इसका मतलब ये तो पता लग गया आपको। तो यहाँ आगे दो क्वेश्चन और आएंगे, मैं उसको पहले डिस्कस कर रहा हूं। यदि आपसे यहाँ पूछे ना कि एक चक्कर में ट्रेवल डिस्टेंस कितनी फोर ए, पूछे एक चक्कर में ट्रेवल आपका डिस्प्लेसमेंट कितना शून्य। अब ये पूछे इसमें कि एवरेज वेलोसिटी कितनी है, तो एवरेज वेलोसिटी होता है क्या, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। तो डिस्प्लेसमेंट जीरो हो गया ना, तो विस्थापन के शून्य होने से इस पार्टिकल की एवरेज वेलोसिटी कितनी शून्य है, बट एवरेज स्पीड वो होती है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो इसमें वो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है कि एवरेज स्पीड अपन निकालते हैं इसकी, वी एवरेज, तो बच्चों कितनी हुई, वो है इसका टोटल डिस्टेंस कितनी आई फोर ए अपॉन कितनी T, four A upon T. इसको आप और कन्वर्ट कर सकते हो, फोर ए टी कितना हुआ two pi upon omega, omega को ऊपर जाए, यहां इसको उड़ा दो कितना टू से, तो हमारे पास इसकी वैल्यू कितनी है देखो two omega upon pi, two upon pi into omega, sorry यहां पर एक वैल्यू ए भी था ना, ये ए हो गई, और ए इंटू में क्या होता है वी मैक्सिमम, वी मैक्सिमम इसको आप और सोल्व करोगे टू अपॉन थ्री को, टू अपॉन पाई को, तो ये करीब करीब कितना पॉइंट सिक्स थ्री, और ये हो गया वी मैक्सिमम। इसका मतलब एक चक्कर में इसकी एवरेज स्पीड कितनी है, वो है पॉइंट सिक्स थ्री वी मैक्सिमम हो गई बिल्कुल। और ये कई बार क्वेश्चन पूछा है, तो यहां से अपन कई क्वेश्चंस के आंसर निकालने वाले हैं। देखो अब हमने कहा तीस डिग्री, फिर पैंतालीस कितना सिक्सटी और कितना नाइंटी हो गया। अब थर्टी डिग्री पे पैंतालीस पे आप जानते हो कि x यहां जीरो है, यहां कितना आप जानते हो ए बाई टू, ये कितना ए बाई रूट टू, और यहां पे आप लिखते हैं क्या root three A by two. ये इसकी टोटल डिस्प्लेसमेंट है। मैं इसको क्यों कर रहा हूं देखो, मैं यहाँ पे कई क्वेश्चंस आपसे देखो शेयर कर दूं।
अगर मैं यहां लिखूं देखो displacement y equal to a sine theta, और अगर लिखूं यहां पे वेलोसिटी v, तो क्या करते हैं आप, a ओमेगा कोस थीटा, सही है। आप इसमें इसका सोल्यूशन भी फाइंड कर सकते हो। देखो ये कर दो यहाँ पे f कितना माइनस का omega square into a sine theta, सही है। और इसमें ये ए साइन थीटा क्या होता है, y, तो माइनस का ओमेगा स्क्वायर इंटू y, जो कि एस एच एम की एक सामान्य कंप्लीट शर्त होती है, उसको पूरा कर रहा है। इसका मतलब यहाँ पे जो अपन कंडीशंस लेते हैं वो फुलफिल हो रही है। बात सही है। अब आओ देखो, हमने कहा कि y is equal to a sin theta है, तो थीटा की तो वैल्यू पुट कर रहा हूं मैं। जब मैंने यहाँ पे 30 यूज किया तो sin 30 कितना वन अपॉन टू, तो ए बाई टू हो गया। 45 कितना ए अपॉन रूट टू, तो मैंने ओनली यहाँ वैल्यू पुट कर रहा हूं। अब आप समझते हैं कि इस पूरे वन फोर साइकिल में एंगल आपने यहां तक लिए, उसके बाद भी अगर एंगल मैं लिखूं, देखो 90, ये 120, यहां लिखूं कितना 135, ये कितना 150, ये आपका कितना 180, उसके बाद इस तरफ भी वैसे आएंगे, पर यहाँ पे इस तरफ डिस्प्लेसमेंट कैसा आ जाएगा, नेगेटिव। ये विस्थापन हमेशा मीन पोजीशन से मापा जाता है, इसलिए इस तरफ हमेशा कैसा पॉजिटिव है, इस तरफ हमेशा कैसा नेगेटिव है। ओके, अब सुनो, हमारा क्वेश्चन क्या था वेलोसिटी का, तो v क्या है बच्चों, a omega cos omega cos theta है। अब थीटा की वैल्यू पुट करते ही आप आसानी से क्वेश्चन कर सकते हो। हमारा क्वेश्चन क्या था कि जहां पे इसका डिस्प्लेसमेंट ए बाई टू है वहां पर इसकी वेलोसिटी कितनी है, तो इस पॉइंट पे आप देखो यहां पर वेलोसिटी कितनी आएगी, तो एंगल अपने पास कितना 30 था, तो कोस 30 कितना रूट थ्री बाई टू होता है, तो ए ओमेगा इंटू कितना रूट थ्री बाई टू। आराम से इस क्वेश्चन कर सकते हो। अब यहाँ तो और भी हैं, पोटेंशियल एनर्जी भी आप इससे रिलेट कर सकते हो, तो आगे इसको अपन लेंगे, अभी इस क्वेश्चन को अपन कंप्लीट करते हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन में, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अपन। क्वेश्चन 15 पढ़े, पढ़ लिया। देखो कितना हर क्वेश्चन देखो हर में अलग अलग कॉन्सेप्ट है, इसलिए पंच नाम रखा इसीलिए आपके लिए। क्वेश्चन है, दो सरल आवर्त गतियों की समीकरण आपको दे रखी है, A sine omega t minus का alpha, B cos omega t minus का अल्फा, तो इन दोनों के मध्य कलांतर कितना है, फेज डिफरेंस। तो आप जानते हैं जितने भी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन है उसका जो आधार है, मूल है, उसकी जो माता मान लो कौन साइन फंक्शन है। ज्यादा दिमाग खराब करने के बजाय सिंपल ध्यान रखा करो, जब भी आपको निकालना हो फेज डिफरेंस तो सारे प्रकार के जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसको प्लस साइन में बदल लो।
या प्लस कोस में बदल लो या माइनस साइन बदल लो, पर होने चाहिए सारे एक जैसे। हमारी समझ इतनी कहती है कि अगर साइन में बदल लें तो हम क्वेश्चन को कर लेते हैं। ये तो है फिक्स कितना y equal to A sine omega t minus का अल्फा, यहाँ कितना y equal to B cos omega t minus का अल्फा। तो इसको देखो y तो पड़ा है, ये लिखो मैं कौन सा y डैश, दूसरे वाला वो है कितना b, कोस को बदलने किसमें साइन में, तो साइन ये लो साहब ओमेगा टी माइनस का अल्फा प्लस कितना पाई बाय टू। ओके, अब दोनों कैसे हैं, प्लस साइन में, ये भी प्लस साइन प्लस साइन, उस केस में ये फेज किसकी है y की, और ये y डैश की फेज कौन सी ये है, जिसका अपन निकालते हैं फेज डिफरेंस। तो इस फेज में घटा दो इसको, ये इससे कैंसिल, तो बचा कितना पाई बाय टू, यानी y डैश की फेज कितनी है y वाले की फेज से पाई बाय टू, कैसा लीडिंग फेज है, आगे है, तो इसमें इसकी फेज लीडिंग है कैसी है, ये लेगिंग है पीछे, ये कौन सा अग्रगामी कौन सा पश्चगामी है, तो आपका आंसर कौन सा थर्ड आ गया। ठीक है, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन है कि एक कण वृत्त की परिधि के अलोंग नियत कोणीय वेग से गतिशील है, तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। अभी हमने डिस्कस किया था कि कोई पार्टिकल जब सर्कल पे मूव कर रहा होता है तो जो उसका प्रोजेक्शन होता है किस पे, उसके डायमीटर पे, वो क्या करता है, Simple Harmonic Motion. तो <clears throat> आपका इसमें आंसर क्या आना चाहिए, यहाँ तो कुछ फालतू है ही नहीं ना, किसी भी एक व्यास पर कण के पथ का प्रक्षेपण यानी प्रोजेक्शन जो है वो Simple Harmonic Motion शो करता है। डिस्कस पहले कर चुके हैं, बढ़ते हैं आगे। तो इसका आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। ओके, आ जाओ क्वेश्चन 17 में। जो 17 का प्रश्न है उसमें देखें आप, two simple harmonic motions are represented by the equation y, ये है, दूसरा आपको दे रखा है y, the phase difference between two particles is, यहाँ भी फेज डिफरेंस पूछा है, वही बात हमने कहा था जब भी आपको निकालना हो फेज डिफरेंस, जो आपके फंक्शन है वो होने कैसे चाहिए, प्लस साइन के रूप में, ये ऑलरेडी प्लस साइन के रूप में है, यहाँ कौन सा कोस के रूप में है। चलो इसको लिख देता हूं पूरा मैं। तो हमारे पास पहले तो है वाई वन कितना देखो पॉइंट वन साइन, फिर है ये पाई टी प्लस, यदि इसको बदल लो एंगल पाई अपॉन थ्री कितना होता है सिक्सटी डिग्री, और दूसरा वाई टू है बच्चों कौन सा पॉइंट वन, और ये कोस को बदल लो साइन में, साइन पाई टी और कितना प्लस पाई बाय टू यानी 90 डिग्री।
अब सोचो, जरूरत नहीं सोचने की, इसकी फेज कितनी है, पाई टी प्लस नाइनटी, कितना पाई टी प्लस सिक्सटी, दोनों कैसे हैं, साइन में है प्लस में, सारी शर्तें अपन ने पूरी कर ली हैं। अब केवल आपको फेज का डिफरेंस करना है, इस फेज में से घटा दो इसको, तो 90 माइनस सिक्सटी कितना हुआ, thirty, pi by six, pi by six, बस पाई बाई सिक्स आंसर हो गया, कोई समस्या नहीं है, कर लेंगे। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, यदि एक कण का विस्थापन समीकरण दे रखा है अपने को, x कितना three sine two t plus four cos two t, तो आयाम और इसका अधिकतम वेग ज्ञात कीजिए। बहुत प्यारा प्रश्न है। और इसको जो एसी हम लोग पढ़ते हैं ना, एसी वहां पढ़ते हैं अपन फेजर डायग्राम, उससे समझेंगे तो आपको इसका अच्छे से, अ, आनंद आएगा, क्वेश्चन को आप सही समझ पाएंगे। तो आप वहां पढ़ते क्या हैं, आप पढ़ते हैं कि एसी में एसी करंट और वोल्टेज हैं कैसी, स्केलर क्वांटिटीज हैं, पर वहां उनको अपन वेक्टर के रूप में ट्रीट करके और फिर उसका रिजल्टेंट फाइंड करते हैं, क्योंकि वहां पर वोल्टेज और करंट में क्या फेज होता है, और यहां पर भी क्या फेज ही है, यहां पर फेज है। तो जो एक्स हमारे पास है थ्री साइन टू टी है, फिर कितना फोर कोस टू टी, यानी एक तरह से दो Simple Harmonic Motion का सुपर इंपोज है, ये अध्यारोपण है। ये फर्स्ट इक्वल सेकंड दोनों की फ्रीक्वेंसी कैसे सेम है, तो इसकी शर्त होती है। अच्छा अब सुनो, ये फर्स्ट है ना, अगर इसको अपन बनाएं, मान लो ये एक्स एक्सिस जो फर्स्ट है कितना एक्स, इसको फर्स्ट मान रहा हूं मैं थ्री साइन टू टी, आपने पढ़ा फेज डायग्राम में, तो थ्री तो मान ले थ्री के इक्वल मैं मान लू एक वेक्टर, जो कितना अगर मैं यहां मानता हूं जीरो टी जीरो, तो टी समय पे उसका एंगल कितना टू टी, ये लो साहब, ये टू टी एंगल पर, टू टी एंगल पर ये कोई वेक्टर है, इसकी लेंथ कितनी यहां पर तीन है, समझे। फिर कितना फोर कोस टू टी, अब पहले चेक करो कि फोर कोस को बदल लो किसमें, साइन में, तो कितना four sine two t plus कितना पाई बाई टू, यानी जो इसकी फेज टू टी है उससे भी कितना नाइनटी आगे, इससे नाइनटी आगे, ये नब्बे डिग्री आगे, पर इसका तीन तो कितना बच्चों चार। ये इस तरह से हमारे पास दो बन गए Simple Harmonic Motion, जिसमें इसका कितना है थ्री, ये कितना है फोर, ये कितना टू टी एंगल पे कितना नाइनटी। अब इसका टोटल एंगल कितना है two t plus pi by two है। अब चूंकि हमने इस थ्री और फोर को एज ए वेक्टर ट्रीट किया है, तो ऐसे में इन दोनों का रिजल्टेंट जो अपन निकालते हैं एम्पलीट्यूड ए कौन सा आर, वो कितना है देखो, ये थ्री स्क्वायर प्लस, क्योंकि दोनों आपस में नाइनटी पे है ना, तो थ्री स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर का रूट कर देता हूं, तो हमारे पास इसका आंसर कितना आया, ये हो गया कितना फाइव।
बोलो बी इसका स्क्वायर। अब देखो अगर मान लो इसमें ये होता ना, यहां कर दूं क्या ए, यहां कर दूं कौन सा बी, इसके ए और बी होने पर ए आर कितना आता, root of A square plus B square, कोई इश्यू नहीं है। अब सुनो, जो इसका रिजल्टेंट है वो इस, इस वाले से कितने एंगल पे है, तो आप जानते हैं ये कौन सा आपका ए है कौन सा बी है। तो मैं यहां इस एंगल को अगर फाई मान लूं, इसके फाई मानने के पश्चात इसका हम निकालते हैं टेन फाई, तो बच्चों टेन फाई हमारे पास कितना आया, दिस अपॉन दिस, यानी एक तरह से हमारे पास ये वैल्यू कौन सी है, ये मान लो ए और बी, तो ये हो गया बी अपॉन ए आ गया। इससे फाई निकाल सकते हो tan inverse B upon A. अब देखो जो इस प्रकार की दो Simple Harmonic Motion का सुपरइम्पोज था, जिसमें दोनों के सुपरइम्पोज होने के पश्चात इसका बना एम्पलीट्यूड कितना फोर फाइव हो गया। अब आपको ध्यान है ये इसका ओमेगा नहीं है भाई, तो इस पूरी इक्वेशन का हमें ओमेगा मिल चुका है कितना टू, इसका हमारे पास ए आर कितना है फाइव, तो जानते हैं इसकी वी मैक्सिमम कितनी होती है ए इंटू ओमेगा, तो ए बच्चों कितना दो इंटू पांच कितना दस, दस मीटर पर सेकंड इसकी है मैक्सिमम स्पीड। पर अगर मान लो जैसे हमने ये फर्स्ट एस एच एम ये कौन सी सेकंड लिखा, तो इसकी दोनों के सुपर इंपोज होने के बाद जो नेट बनेगी उसकी क्या लिखूं इक्वेशन, तो वो है देखो net y is equal to A R sine two T plus यहां मैं क्या लिखने वाला हूं फाइव। अब इसकी वैल्यू क्या बन देखो, ए आर तो कितना हुआ, अगर ए और बी के रूप में है तो कितना A square plus B square का रूट, और साइन कितना टू टी प्लस यहां फाइव कितना लिखोगे, यह है tan inverse B upon A. इस तरह से आप इस क्वेश्चन को करेंगे तो अपना आंसर इसमें क्या आएगा, पूछा है आयाम कितना है भाई पांच और मैक्सिमम स्पीड कितनी है दस, ये इसका आंसर आ गया। ठीक है, बहुत प्यारा प्रश्न है, अच्छे से इसको एक बार नहीं दो बार सोल्व करना, फिर आगे बढ़ना। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नाइनटीन में देखो कि तीन पिंडों के कोण वे कितने हैं, ओमेगा वन टू थ्री है, उनके सापेक्ष आयाम कितने हैं A one A two A three. यदि सभी तीनों पिंडों के मास कैसे इक्वल हैं और अधिकतम वेग भी कैसे हैं समान है, तो इनका रिलेशन क्या है, ये तो बहुत सरल सा क्वेश्चन हो गया ना। तो वी मैक्सिमम सारों के सेम है तो कितना सब बराबर हैं। अगर इसको अपन इक्वल कह रहे हैं तो पहले का कितना ए वन ओमेगा वन, दूसरे का भी कितना A two omega two, third का भी कितना ए थ्री और ओमेगा थ्री। ये तो सरल सा क्वेश्चन है, इसमें तो ज्यादा टाइम की आवश्यकता ही नहीं है। इसका आंसर कौन सा फर्स्ट हो गया। बढ़े आगे आओ क्वेश्चन ट्वेंटी।
ट्वेंटी क्या है, किसी कण का सरल आवर्त गति में त्वरण होगा, always zero, always constant, maximum at the extreme position, maximum at the equilibrium position. अभी हम पीछे जो क्वेश्चन शायद 18 वाले में डिस्कस कर रहे थे, वहाँ थोड़ा टाइम अधिक लग रहा था, क्वेश्चंस कम हो रहे थे, इसलिए मैं वहाँ से थोड़ा सा आगे निकल गया था। तो इसमें देखो आप क्वेश्चन में कि Simple Harmonic Motion में जो होता है एक्सेलरेशन एफ, वो है माइनस का कितना, ओमेगा स्क्वायर इंटू एक्स। बात क्लियर? मान लो कोई पार्टिकल है एक्स इक्वल टू जीरो, यहाँ इसका अपन कहते हैं एक्सट्रीम, फिर वापिस पार्टिकल आ रहा है, फिर यहाँ से वापिस आ रहा है, तो यहाँ था हमारे पास x is equal to plus a और यहाँ कितना है x is equal to minus a, सही है। तो आगे बढ़े, ये मीन पोजीशन, ये कौन सा एक्सट्रीम, तो एक्सट्रीम पे x कैसा मैक्सिमम, तो आप देखिए x पे तो डिपेंड कर रहा ना, x के बढ़ने से f बढ़ रहा है, जीरो होने पे कितना जीरो है। तो आपसे पूछा क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन पे वापस बैक आ रहा हूं, देखो कि किसी कण का Simple Harmonic Motion में एक्सेलरेशन कैसा है, हमेशा जीरो गलत, ऑलवेज कांस्टेंट गलत, maximum at the extreme position बिल्कुल सही है, maximum at the equilibrium position वहां जीरो होता है। तो सही आंसर कितना आएगा इसका, थर्ड, कोई समस्या नहीं है। बढ़े आगे देखो, यहां क्वेश्चन आपका है कि Simple Harmonic Motion में a particle executing simple harmonic motion with a amplitude of point one M. तो क्वेश्चन में देखो इसका जो एम्पलीट्यूड है ए, वो है point one metre. At a certain instant when its displacement is this, यानी इसका आपको दे रखा है एक्स, वो कितना देखो पॉइंट जीरो टू मीटर, और इस डिस्प्लेसमेंट पर इट्स एक्सेलरेशन इज पॉइंट फाइव, यानी इस एक्स पर इसका एफ यानी त्वरण जो इसका है वो आपको दे रखा है point five metre per second square. और आपसे पूछा है the maximum velocity of the particle is, तो इस पार्टिकल की अधिकतम स्पीड कितनी वो आपको निकालनी है। तो आओ साहब हमें निकालना है वी मैक्सिमम, वो होता है क्या है ए इंटू ओमेगा, ए हमारे पास ऑलरेडी है, हमारे पास ये नहीं है। अब देखो अपन जानते हैं किसी पार्टिकल में जो उसका एक्सेलरेशन है उसका अपन निकालते हैं मैग्नीट्यूड, वो है कितना ओमेगा स्क्वायर इंटू क्या अक्ष। अब इस प्रश्न में आपको एफ दे रखा है, इसमें एक्स दे रखा है, तो इससे अपन ओमेगा निकाल सकते हैं, कितना आएगा एफ अपॉन एक्स का रूट। तो मैं यहां से इसको देखो क्या लिखूं, ये है ए इंटू कौन सा root of F by X, ये है ए एम्पलीट्यूड है। ओके, अब इसकी वैल्यू पुट करो, देखो ए क्या दे रखा है हम लोगों को point one, root of F point five, अपॉन एक्स कितना देखो, point zero two, point zero two. अब इसकी थोड़ी सी बेसिक mathematics है। अगर मान लो मैं इसको, ये पॉइंट जीरो टू है ना, इसको सरल करने के लिए अगर मैं इसको हंड्रेड से कर दूं मल्टीप्लाई, यहां करूं इसको हंड्रेड से डिवाइड, तो पॉइंट जीरो टू को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते क्या हो चुका है, टू, सही है। तो अब बताइए फिफ्टी अपॉन टू कितना, ट्वेंटी फाइव, उसका रूट कितना पच्चीस का, सॉरी कितना रूट हुआ फाइव, पॉइंट वन को फाइव से मल्टीप्लाई कर दो कितना पॉइंट फाइव, तो राइट आंसर कितना हुआ पॉइंट फाइव। mathematics जो इसकी बेसिक वो भी neet के बच्चे के जैसी होनी चाहिए ताकि गलती होने की चांसेस बिल्कुल जीरो हो जाए। बढ़े आगे क्वेश्चन में आओ, क्वेश्चन ट्वेंटी टू ये है, if a body is executing simple harmonic motion then, यदि कोई पार्टिकल Simple Harmonic Motion कर रहा है तो कह रहा है कि अंतिम सिरे पे कुल ऊर्जा कैसे शून्य होती है भाई। अपन जानते हैं Simple Harmonic Motion में टोटल जो उसकी एनर्जी है वो कौन सी है, पोटेंशियल प्लस काइनेटिक, और वो तो हमेशा कांस्टेंट रहती है, वो तो हमेशा कांस्टेंट है। आप जानते हैं एक्सट्रीम पे पूरी कौन सी है, पोटेंशियल, और यहाँ नीचे कौन सी होती है, मीन पोजीशन में प्योरली होती है काइनेटिक। अगर अपन यू कितना मानते हैं, पहले जीरो मानते हैं, और सिर्फ वो आपस में कैसी कन्वर्ट होती है एनर्जी, तो ये तो गलत है कि अंतिम सिरे पे कुल कितनी है, शून्य, गलत बिल्कुल। फिर कह रहा है कि साम्य अवस्था की स्थिति पर मीन पर कुल ऊर्जा पोटेंशियल के रूप में होती है, नहीं, वहां तो सारी कैसी होती है, काइनेटिक होती है। और साम्य अवस्था की स्थिति पर कुल ऊर्जा गतिज के रूप में बिल्कुल सही है। मीन पोजीशन पे जैसे मान लो सिंपल पेंडुलम होता है, तो ये इसकी है extreme, negative extreme, mean, positive extreme. तो जो एक्सट्रीम वाले पॉइंट है वहां सारी पोटेंशियल में है, यहाँ सारी कौन सी काइनेटिक। तो ये जो यहाँ है ना, यहाँ एक्स कितना जीरो है, ध्यान सुनना देखो, अगर इसको अपन थोड़ा सा समझें क्वेश्चन को, तो जैसे ये x is equal to zero, यहाँ x is equal to कौन सा आपका प्लस का a, और ये मान लो कौन सा x is equal to minus का a। जब पार्टिकल यहाँ इस तरह से मोशन, तो पूरे की सारी कहानी इसमें ही जुड़ी हुई है। X के जीरो होने पर आप निकालते हैं इसमें F force equal to minus का कौन सा के एक्स, और x के जीरो होते ही फोर्स कितना जीरो, और मेन पोजीशन यानी साम्य अवस्था की शर्त क्या होती है, उस पे नेट फोर्स कितना होना चाहिए जीरो, उसको पूरा कर रहा है, पर है कहां बेटे जी, मीन पोजीशन पे। तो मीन पे साम्य अवस्था भी है, साथ में वहां पूरी एनर्जी किस रूप किस, किस रूप में स्टोर्ड है, वो है एज ए काइनेटिक एनर्जी। इसलिए आंसर कौन सा बना इसका, बोलो, थर्ड बन गया। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट में। यहां थोड़ी सी नंबरिंग गड़बड़ लग रही है, कोई दिक्कत नहीं है। ये क्वेश्चन कौन सा हो गया आपका 23।
एक small m mass, a body of mass small m situated at a distance 4 RE from the surface of earth और r is radius, what is the minimum energy needed by the body for escape? मैंने आपको अभी सिखाया था कि जब भी किसी बॉडी को किसी भी प्लैनेट से, उसके सेंटर से, उसके अंदर से, सरफेस से या उसके आउटर से आपको एस्केप करना है, सबसे पहले आप देखो पहले बॉडी कैसे रेस्ट में है तो उसकी यू निकाल लो पोटेंशियल, उसको फिर बाइंडिंग में बदल दो और उसको फिर क्या करते हैं आप काइनेटिक प्रोवाइड करते हैं, तो क्वेश्चन आपका हो जाता है। देखो मान लो ये अर्थ है या कोई प्लैनेट मान लो, इसकी रेडियस कितनी है, ये आर और आर ई के रूप में है, तो ये लो साहब। अब ये कह रहा है कि सरफेस से फोर आर ई, सरफेस से कितना एच बराबर फोर आर ई डिस्टेंस पे यहाँ पे आप रख रहे हैं स्मॉल एम, तो आपका पहला काम है कि इस पे इसकी यू कितनी है, यू है बच्चों माइनस का G capital M small M, small M इसका मास है, अपॉन कितना दोनों के बीच के डिस्टेंस, तो four R E plus R कितना हुआ देखो फाइव आर ई हो गया। अब जी एम कितना होता है आप बदल सकते हो इसको, ये होता है जी आर स्क्वायर और इसमें एक आर से आर हुआ कैंसिल, तो आपके सामने है ये है कितना M G R upon five, that is the potential energy of object at four R E height from the surface of earth. कोई इश्यू नहीं है, सिंपल सा काम हो गया। अब जो मैंने कहा था कि यू आपको मिल चुकी है, तो हमें इसमें क्या निकालना है, इसकी एस्केप एनर्जी, और एस्केप एनर्जी इसकी बाइंडिंग एनर्जी है जो कि हम काइनेटिक्स से करते हैं प्रोवाइड। तो हाफ एम इंटू जो इसका we square है वो हम प्रोवाइड कर रहे हैं किसके लिए, तो एस्केप के लिए, और इसी को अपन कह रहे हैं एस्केपिंग एनर्जी जो किसकी है, जो इसकी नेगेटिव है, तो माइनस इंटू माइनस करूँगा ना तो वैल्यू कितनी है देखो M G R E upon कितना फाइव। और अच्छा आपको तो एनर्जी पूछी है ना, तो आपका क्वेश्चन तो हो गया भाई, क्वेश्चन आपका हो चुका है कि यहाँ एनर्जी कितनी चाहिए M G R E upon five. फिर भी अगर मान लो इसका आप, और इसका आंसर कितना आया ये, परंतु आपको पूछे ना इसकी एस्केप स्पीड, तो एम से एम को उड़ा दो और वी ई कितना टू से कर दो मल्टीप्लाई, तो two G R upon five का रूट इसकी एस्केप स्पीड आ जाएगी। तो दो फायदे हो गए, कोई गलती नहीं है, बढ़िया आ गया। तो देखिए क्वेश्चन इसका 24, तो नंबरिंग थोड़ा सा ध्यान देना, कोई इश्यू नहीं हो जाता कई बार ऐसे। आ जाओ क्वेश्चन 24, ये क्या है, a wooden block performs SM on a frictionless surface with frequency F naught. The block carries a charge plus Q on its surface. If now a uniform electric field E is switched on as shown, then SHM of the block will be. तो इस पार्टिकल की जो एसएचएम हो किस तरह से होगी वो आपको बतानी है। तो इसमें पहले आप सोचो, समझो कुछ, जैसे मान लो ये कोई एक स्प्रिंग ये इसकी है नेचुरल लेंथ, ये इसका फ्री एंड, कोई मास नहीं है, लेंथ इसकी मान लो कैपिटल एल है। आपने क्या किया, इसके साथ एक पार्टिकल अटैच किया, उसका मास कितना, स्मॉल एम, स्मॉल एम लगाते ही इस पे नीचे लगा फोर्स कौन सा, एम जी, और एम जी यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट फोर्स है। जैसे आप एम जी को अप्लाई करते हो तो उस कंडीशन में देखो नीचे फोर्स तो एम जी है, पर अभी लगाते समय टी जीरो पर ऊपर कोई फोर्स नहीं है, यानी अभी एम जी बड़ा है, ऊपर कोई फोर्स है नहीं। जैसे आप इसमें थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, यानी इस स्प्रिंग में कुछ इलोंगेशन होगा, तो उसके बाद स्प्रिंग फोर्स लगता है कौन सा, के एक्स। डायरेक्शन शो करने के बाद मैं माइनस यूज नहीं कर रहा हूं, पर अभी के एक्स छोटा है, एम जी बड़ा है, ब्लॉक नीचे आएगा। अब देखो यहाँ इसकी पहले स्पीड कितनी जीरो थी, नेट फोर्स नीचे इसकी स्पीड बढ़ रही है, और मान लो ये यहाँ आते आते इसकी वी हो चुकी है कैसी, मैक्सिमम, और इसके बाद देखो वी मैक्सिमम हो चुकी है, ये स्प्रिंग यहाँ से इलोंगेट होते हुए यहाँ आ चुकी है, ये यहाँ आ चुकी है, पर स्पीड के अधिक होने से अब चूंकि देखो यहाँ इस वाले में होता क्या है कि नीचे फोर्स तो आपका एम जी कांस्टेंट था, ऊपर जो है वो के ए लग चुका है, एक्स ही है, ये मैक्सिमम नहीं है। अभी इसकी कंडीशन कैसी आ चुकी है, यहां मैं इसको बोल रहा हूं कौन सी मीन पोजीशन, जहां पे इस पे नेट फोर्स कितना जीरो है, नेट एम जी कांस्टेंट था, ऊपर के एक्स के रूप में ए हो चुका, और अब दोनों फोर्स कैसे इक्वल हैं, अपोजिट हैं, नेट फोर्स जीरो हो चुका है, पर इसकी स्पीड नीचे है, तो अब वापिस यहां से मूव करेगा और ये जितना इस तरफ पहले आया था उतना और आगे जाएगा। तो ये देखो अब ये इसकी मीन पोजीशन है और इस मीन पोजीशन के अबाउट ये ऑसिलेट करेगा ये। अब सोचो कि जो आपने एम अप्लाई यहां एम को लगाने के पश्चात इसको फ्री किया, तो फ्री करते लगा क्या, एम जी फोर्स, ये एक कांस्टेंट फोर्स है, और कांस्टेंट फोर्स जैसे किसी स्प्रिंग पेंडुलम पे लगता है वो क्या करता है, उसकी जो पहले की मीन पोजीशन उसको चेंज कर देता है। परंतु आप देखो इस वाले में जिसका टाइम पीरियड अपन निकालते हैं वो कितना है, टी बराबर कितना, two pi root M by K. Time period किस पे डिपेंड करता है, टू पाई एम बाई के पे डिपेंड करता है। अब परंतु क्वेश्चन हमारा क्या था, इसी से उसको समझना कि हमारा क्वेश्चन ये था कि ये स्प्रिंग सिस्टम था, यहाँ पे अपन ने रखा एक मास, उसको दे रखा अपने चार्ज कितना क्यू, और हमने क्या किया यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दिया, इलेक्ट्रिक फील्ड ई अपने स्विच ऑन किया। अब देखो इस पे जो फोर्स लगाना एफ बराबर क्यू इंटू ई, ये फोर्स भी बच्चा क्या है, कांस्टेंट फोर्स है। जैसे इसको अपन यहां से रिलीज करेंगे, अब इस तरफ लगा क्यू इंटू ई फोर्स, यहां कोई फोर्स नहीं है, इसकी यहां पर क्या होगी, आगे की पोजीशन बनेगी, वहां इसकी speed maximum but force zero, आगे और एक्सटेंड करेगा, यानी जो एक नई बन गई इसकी मीन पोजीशन उसके अबाउट क्या करने वाला है, Simple Harmonic Motion. तो ध्यान दो, इस प्रकार की कंडीशन बदलने से मीन पोजीशन बदलेगी, परंतु देखो ये जो एक्सटर्नल फोर्स है, जो वेरिएबल फोर्स है, आप देखना इस फोर्स पर ये।
टी डिपेंड नहीं कर रहा है, तो टाइम पीरियड तो वही रहेगा, परंतु मीन पोजीशन पहले की तुलना में डिस्प्लेस हो जाएगी और नई मीन पोजीशन के सापेक्ष अब ये स्मॉल एम है वो ऑसिलेट करेगा। ओके, तो इसका तो आंसर क्या होगा, देखो कि समान आवृत्ति, क्योंकि देखो इस फोर्स पे ये इसका ये एम अपॉन के पे डिपेंड करता है, मास को और के को आपने प्रभावित नहीं किया है, तो आवृत्ति वही है, परंतु विस्थापित मीन पोजीशन के साथ ही क्या करेगा, simple harmonic motion. Very good, बहुत प्यारा क्वेश्चन था। देखो अब अपन आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि लंबाई L, one end of a long metallic wire of length capital, आप इस क्वेश्चन को पढ़ लें, मैंने तो पढ़ रखा क्वेश्चन को, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको ढंग से पढ़ लें, मैं इस क्वेश्चन को पूरा आपको बता दे रहा हूं। देखो क्वेश्चन क्या है कि ये कोई एक मेटेलिक वायर है, इस मेटेलिक वायर का आपको दे रखा है यंग्स मॉडुलस, चलो इसको ऐसे बना दूं, और ये इसका है क्रॉस सेक्शन, ये भी दे रखा है आपको, इसकी लेंथ एल ये भी दे रखी है। ये कोई इलास्टिक वायर है जिसका यंग मॉडुलस, इसका क्रॉस सेक्शन और आपको एल दे रखा है। उसके बाद हमने यहाँ पर एक स्प्रिंग है वो अटैच कर रखी है, इस स्प्रिंग का दे रखा है फोर्स कांस्टेंट कितना, के। <clears throat> ओके, और फिर हमने यहाँ इसके ठीक नीचे एक स्मॉल एम मास के ब्लॉक को हैंग कर रखा है, और फिर इसको अपन थोड़ा सा डिस्प्लेस करके छोड़ रहे हैं, तो पूछा इसका टाइम पीरियड कितना है वो आपको फाइंड करना है। अब सुनो, एक तरह से ये वायर और स्प्रिंग दोनों का एक सीरीज कॉम्बिनेशन हो गया। अब सीरीज कॉम्बिनेशन में यदि इस वाले का हमें K1 मिल जाए, इसको मैं K2 बराबर K मान लूं, दोनों कैसे हैं सीरीज कॉम्बिनेशन में, तो इसका अपन निकालेंगे इक्विवेलेंट, यानी अगर ऐसे कर दूं इसको कि दोनों को एक ही मान लूं, फिर इसके साथ में स्मॉल एम अटैच कर दूं और इसका मुझे के इक्विवेलेंट अगर मिल जाए तो मैं इसका टाइम पीरियड फाइंड कर सकता हूं। अब जैसे कि जो आपका इलास्टिक वायर है उसके लिए आप कोई फोर्स अप्लाई करके चेक करते हो, तो इलास्टिसिटी वाले कॉन्सेप्ट से अगर आप आगे बढ़ते हो तो आप जानते हो कि y इक्वल टू होता है क्या, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, यानी डेल्टा L अपॉन L। इसमें से देखो F अपॉन डेल्टा L, इसको अपन यहां से फाइंड करेंगे तो F अपॉन डेल्टा L, ये तो फोर्स कांस्टेंट K होता है, और इसको इससे अपन निकालेंगे तो हमारे पास वैल्यू कितनी है, देखो Y A upon L। Check कर लो आप, यानी आप किसी स्ट्रिंग का, किसी इलास्टिक वायर का भी फोर्स कांस्टेंट फाइंड कर सकते हो जो कितना है F अपॉन डेल्टा L, और इससे K हमारे पास Y अपॉन L आ गया, यानी K1 हमारे पास है Y A upon L, K2 हमारे पास कितना K है, दोनों हैं सीरीज ऑर्डर में, और सीरीज ऑर्डर में होने पर इसका जो K इक्विवेलेंट होता है वो फाइंड कर दो। देखो K इक्विवेलेंट है कितना, K1 into K two upon कौन सा K one plus K two. आ जाओ, K1 कितना देखो Y A upon L into कितना K upon Y A upon L plus कितना के, इसका एलसीएम कितना एल आ गया, एल चला गया ऊपर, उससे कट गया, तो हमारे पास ऊपर वैल्यू कितनी है देखो, ये है वाई ए के, देखो इसका एलसीएम कितना एल आया, तो वाई ए कितना के एल, तो नीचे बना हमारे पास Y A plus K L, ये है इसका बच्चों के इक्विवेलेंट। अब कोई समस्या नहीं है। स्प्रिंग पेंडुलम का आप जानते हो टाइम पीरियड कितना होता है, टी बराबर टू पाई रूट कितना एम बाई के, और ये फॉर्मूला कई बार अपन भूल जाते हैं, देखो टाइम, टाइम टी बराबर एम ऊपर आएगा, भूल जाते हैं के ऊपर है कि एम नीचे है, ये भी बहुत काम का होता है। अब इस के की वैल्यू पुट कर दो, तो क्या लिखूं, two pi root of M upon K equivalent, कितना देखो के इक्विवेलेंट है वाई ए के, चलो साहब वाई ए के, इसको फिर मल्टीप्लाई किससे कर दूंगा, ये हो गया आपका Y A plus K L. बस, बस अलग सी बात क्या थी कि इसके साथ जो इसका अपन के निकाल रहे हैं इक्विवेलेंट वो कितना होता है। अब कई बार क्या होता है कि इसमें अपन भूल जाते हैं कि सीरीज में है तो इसका के इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं, इस पे भी थोड़ा सा आप काम कर लें। देखो मैं वापिस बैक आ रहा हूं कि अपने पूरे physics में जो कॉम्बिनेशंस हैं वो कितने हैं, कुछ एक हैं, देखो उसमें कितने हैं मैं उनसे बता रहा हूं। इसकी ट्रिक है KPC L R T, KPC L R T, Kapil करोड़पति लालू राबड़ी का पति, उसका बेटा कौन है, तेजस्वी। कपिल करोड़पति लालू राबड़ी का पति और बेटा कौन सा, तेजस्वी। यानी कुल छह कॉम्बिनेशन है जो अपने बहुत अच्छे से काम आते हैं। हम सबको रेजिस्टेंस, देखो ये है क्या, ये है फोर्स कांस्टेंट ऑफ स्प्रिंग, ये पावर ऑफ बल्ब, ये कैपेसिटेंस, एल यहाँ पे सेल्फ इंडक्टेंस, आर क्या रेजिस्टेंस, और टी क्या है। आप पढ़ते हो करंट इलेक्ट्रिसिटी में जब हीटर है उनकी कोयल को लेकर के अपन एक प्रश्न पढ़ते हैं कि एक कोयल को लगाने पे टाइम टी वन पे वो बॉयल हो रहा है, दूसरे में अपन टी टू से बॉयल हो रहा है। अगर जोड़ दें सीरीज में तो उसमें टाइम कितना लगना है, जोड़ें पैरेलल में तो टाइम कितना लगना है। यानी आप देखो रेजिस्टेंस हमें याद है तो सीरीज में आर इक्विवेलेंट कितना होता है, R one plus R two. तो अगर दो सेल्फ इंडक्टर जोड़ रखे हैं अपन ने सीरीज में तो कितना L one plus L two आएगा। और अगर अपन उसमें इसको अप्लाई करते हैं कि एक रोड जिसका रेजिस्टेंस कितना आर वन है उसको हम पानी को बॉयल करने में काम में ले रहे हैं, मान लो उसमें तीन मिनट में oil, oil oil, sorry, water boil, boil हो रहा है, परंतु दूसरे वाले केस में मान लो अपन यूज करते हैं उतना ही पानी, हमने दूसरी वहां एक रेजिस्टेंस are to की कोई कोयल ले ली और फिर उसको अपन गर्म करते हैं पानी को, टाइम मान लो कितना छह मिनट लग रहा है, जोड़ दो सीरीज में कितना नाइन मिनट, जोड़ दो पैरेलल में तो कितना तीन इंटू छह अपॉन कितना नाइन, दो मिनट।
बहुत सरल है, ये आप काम लेना चाहिए। ये तीनों सीरीज के हैं, पर ये इसके जस्ट उल्टे हैं, जस्ट उल्टे हैं, यानी इनका सीरीज और इनका पैरेलल एक जैसा है, इनका सीरीज इसके पैरेलल के जैसा है। सीरीज में यहाँ कितना R one plus R two, परंतु यहाँ सीरीज में कितना वन अपॉन के वाला, यानी K one into K two upon K one plus K two. इसीलिए हमने इस क्वेश्चन में क्या किया था, इसको K one K two upon K one plus K two किया था। बात समझ में आ गई ना? आओ बढ़ो आगे। क्वेश्चन 26, <clears throat> ये क्वेश्चन बहुत प्यारा है। कह रहा है one end of a spring of force constant K is fixed to a vertical wall and the other to a block of mass capital M resting on a smooth horizontal surface. There is another wall at a distance x naught from the block. The spring is then compressed by 2x naught and released. The time taken to strike the wall is. Question को आपने पढ़ लिया है, मैं इसको बता दूं क्वेश्चन को पूरा देखो। पहले तो एक बात मैं आपको समझाऊं कि जब एक चक्कर पूरा होता है ना Simple Harmonic Motion में, मान लो एक टाइम एक साइकिल है, इसका टाइम कितना टी है, इसका एंगल कितना है 2 पाई और इसका पाथ कितना है लेमडा। ये आपस में कैसे हैं, इक्विवेलेंट है, एक तो नहीं है, डायमेंशन कैसे अलग अलग है, इसलिए इसको अपन इक्वल नहीं कर सकते, इक्विवेलेंट तुल्य है। यानी 360 में कितना टी है तो पाई में कितना T by two, pi by two में कितना T by four, pi by four में कितना टी बाई एट। ये है एंगल हमारे पास कितना 90 में कितना टी बाई फोर इसका समय है। ऐसे करते करते जब आप 30 का 15, 15 का निकालते हो तो एक अच्छे से याद कर लो कि 15 डिग्री जो होता है ना वो टी अपॉन कितना 24 के बराबर है। 15 टी अपॉन 24 के बराबर है। बिल्कुल ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 30 बाकी सारे के सारे इसके मल्टीपल ही हैं। यदि मैं आपसे पूछूं कि 90 तो 15 कितना गुना है, 6 गुना है, तो टी अपॉन 24 को 6 से गुणा करो, टी बाई फोर आ गया ना। यानी हर चीज का जो बेस है ना वो 15 डिग्री कितने टाइम की इक्विवेलेंट है उसको अगर याद कर लेते हैं तो सारा का सारा काम आपका अच्छा बन जाता है। क्वेश्चन क्या है सुनो आप। क्वेश्चन इस तरह से है, एक स्प्रिंग मास सिस्टम है कोई, उसमें यहां एक वाल लगा रखी है, ये कोई स्प्रिंग है, ये कोई स्मॉल है मास मान लो, इसको हमने क्या किया पहले टू एक्स नोट तक कंप्रेस किया। कंप्रेस करने के बाद हम इसको सपोर्ट देते हुए कंप्रेस कर रहे हैं और सपोर्ट देते हुए कंप्रेस करके यहां पर कुछ टाइम के लिए रखें इसको रेस्ट में, तो उस केस में आपका एक्सटर्नल फोर्स और स्प्रिंग फोर्स आपस में बराबर है और ये इसकी है कंडीशन कैसी, जैसे भी है इसको छोड़ दो मान लो। अब अगर इसको मानता हूं बच्चों कौन सा इसका एक्स जीरो मीन पोजीशन, तो ये क्या है, ये इसकी है एक्सट्रीम पोजीशन, ये इसका है 90 डिग्री के इक्विवेलेंट। तो एक्सट्रीम से अब क्वेश्चन क्या है कि अगर मैं इसको यहां से रिलीज कर दूं, रिलीज करने पर पहले ये पार्टिकल या बॉडी यहां से यहां, यानी एक्सट्रीम से मीन पर, तो ये तो समय कितना हुआ, तो एक तरह से जीरो नाइन टी यानी टी बाई फोर है। उसके बाद यहां तो कुछ बाउंडेशन है, ये दे रखा है कि टू एक्स नोट की बजाय यहां पर कितना एक्स नोट है, कितना एक्स नोट, यानी एम्पलीट्यूड का आधा। तो अभी हम आपको बता रहे थे कि जब इस तरह से इसकी मोशन होती है तो जो ए बाई टू है वहां पे एंगल कितना बच्चों, 30 डिग्री। ध्यान दो आप अच्छे से, अगर हम इसमें ये कितना टू एक्स नोट को मानता हूं एम्पलीट्यूड, तो एक्स नोट उसका आधा हुआ ना, तो एम्पलीट्यूड का आधा क्रॉस करने के लिए उसको कितना समय लेना पड़ेगा, तो आप देखिए ए बाई टू पे इसका एंगल कितना 30 डिग्री का है। मैंने कहा था 15 डिग्री को अच्छे से याद कर लो, तो 30 उसका डबल है, तो टी अपॉन ट्वेंटी फोर को 2 से मल्टीप्लाई, टी अपॉन कितना 12, यानी इसको यहां से यहां आने में कितना समय टी बाई फोर, फिर इसको यहां से यहां आने में समय और कितना लगा टी अपॉन ट्वेल्व है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि दोनों का कुल समय कितना है, दोनों को जोड़ दो। अब T by four plus T upon बारह, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया अपन निकालते हैं, वहां बहुत बार काम आता है कि इसमें उसके एक एंड में ये होता है वन अपॉन थ्री, तो इसका मान कितना है टी बाई थ्री। अब चूंकि बदलना है इसको किसमें, इसके मास के रूप में, इसका मास स्मॉल एम दे रखा है, इसका के दे रखा है इक्विवेलेंट, तो कितना दो one by three into T का फॉर्मूला क्या होता है two pi root of M by K, बस। तो two pi upon three root M by K इसका समय है जो इसको यहां से यहां तक आने में लग रहा है। ध्यान देना ये इसका एक्सट्रीम है, इसको आना है पहले मीन पोजीशन में तो टी बाई फोर, फिर इसको आयाम का आधा क्रॉस करना है, इसलिए इसका कितना ए बाई टू तीस डिग्री और करना है। तो कुल मिलाकर देखो वैसे कितना है, ये 90 डिग्री, ये कितना हुआ 30 डिग्री, यानी 120 डिग्री हो गया। 120 वैसे कितना है, 30 का 4 गुना और 15 का बोलो 8 गुना, यानी इसको अगर मैं 8 से गुणा कर देता तो सीधा मेरे पास आंसर कितना था, टी अपॉन चौबीस इंटू आठ, टी बाई थ्री। तो आपकी समझ अच्छी बन जाती है ना, उसके बाद इसमें समस्या रहती नहीं है, तो उसको आप सही से बनाएं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले इसका आंसर मैच कर लें एक बार। देखो तो आंसर था इसका देखो two pi by three M by K, बिल्कुल आंसर सही आएगा, आप सही बढ़ोगे तो सही आएगा। क्वेश्चन आपका 27, आइए तीन द्रव्यमानों 700 ग्राम, 500, 400 को आप इस तरह से लटका रखे हैं। यदि 700 ग्राम द्रव्यमान को आपने हटा दिया तो इसका टाइम पीरियड कितना है, 3 सेकेंड, और उसके बाद अपने 500 को भी हटा दिया तो अब इसका टाइम पीरियड कितना होगा। तो देखो पहले आपने 700 हटा दिया तो मास कितना रहा 900, और टाइम जो है ना, टाइम पीरियड, वो किसके प्रोपोर्शनल है? रूट एम के। तो पहले मास कितना है? 900, बाद में 500 बेटा तो 400 रह गया, तो बस टी डैश अपॉन टी बराबर कितना? Root of M dash upon M. बाद में मास कितना दो? 400 ग्राम। पहले कितना था? सात सौ अठानवे, बाद में 900, ये इससे हटा दो, 4 का रूट कितना? 2, 9 कितना? 3, तो टी डैश कितना हुआ बच्चों? दो बटा तीन इंटू टी, और पहले इसका टाइम पीरियड कितना था देखो 3 सेकंड, 3 से मल्टीप्लाई कर दो, हटाओ इसको, 2 सेकंड, कितना? 2 सेकंड, ये इसका आंसर बिल्कुल अच्छे से। अब ध्यान देना, जो ये फॉर्मूला है ना बच्चों, T is equal to two pi root कौन सा m बाई के, इसमें सो स्मॉल m जो है वो क्या है? मास ऑफ ऑसिलेटिंग ऑब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट्स। जैसे मैं 700 हटा दूं तो कौन ऑसिलेट कर रहा है? 500 और 400, 900 रह रहा है। फिर आपने 500 और हटा दिया तो कितना? 400। बस इसकी आपको थोड़ी सी केयर करनी है। क्वेश्चन आपका 28, एक सरल लोलक के लिए टी स्क्वायर और एल के मध्य आरेख कैसा है? सिंपल पेंडुलम का टाइम पीरियड जानते हो आप, टी बराबर 2 पाई रूट कितना एल बाई जी, इसका मतलब यहाँ टी प्रोपोर्शनल टू कितना है? Root L. मैं लिखूं इसको टी स्क्वायर प्रोपोर्शनल टू कितना? एल। तो ग्राफ कैसा टी स्क्वायर में और एल में? Straight line. प्रश्न कैसा है कि टी स्क्वायर में और एल में ग्राफ कैसा है? स्ट्रेट लाइन, सरल रेखा है, जो कि कहां से इसका कोई सी भी तो नहीं है, इंटरसेक्शन कितना है नहीं, तो कहां से पास होगा? तो straight line passing through the origin, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो बड़े आगे आ जाओ। क्वेश्चन 29, क्वेश्चन है कि समरूप ठोस गोले के सेंटर से स्मॉल are दूरी पर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल और फील्ड we और ई हैं, तो दोनों स्टेटमेंट पे ध्यान दीजिए। तो ये क्वेश्चन जो आपका है बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है। मान लो ये कोई सॉलिड स्फीयर है, इसमें आप जो इसका ग्राफ वगैरह पढ़ते हो तो दोनों ग्राफ आपको बता दूं। पहला मैं ले रहा हूं मान लो इजी का, पर क्वेश्चन देख लो किसका था, सॉलिड है कि होलो, ठोस, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़ो आगे। तो सॉलिड होने पर आप जब इसको, इसको क्या मानेंगे, इसको आप मानेंगे non conducting metallic, sorry non conducting इसको स्फीयर मानना है, चार्ज स्फीयर, और उसकी जिस प्रकार से इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू होती है ना वैसे इसका है, तो कोई इश्यू नहीं है। अगर आप जानते हो यार ये तो होता है ना, इसमें बार बार थोड़ी इसका पूरा काम करेंगे अपन, हो गया। इस तरह भी कौन सा ये होता है, येलो, पर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल है उसको देखना है तो उसके लिए आपको निकालना पड़ेगा इसका पोटेंशियल। अब जगह नीचे नहीं है तो वैसे वीजी कैसा नेगेटिव होता है तो मैं उसका मोड ले लूं, मान लो वीजी का मैं मोड ले लूं तो वो तो प्लस का हो गया, तो उसको बनाऊं ऊपर, उसमें आप पढ़ते हो कि सेंटर पे मैक्सिमम फिर सरफेस पे घटता है, ग्राफ तो यूं होता है उसका, जानते हो ना। अब यहाँ पे कंडीशन ये है, ग्राफ में थ्योरेटिकल प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि सेंटर्स मान लो अपन इसके प्लस इन्फिनिटी से, ध्यान देना प्लस इन्फिनिटी से अपन आते हैं माइनस का इन्फिनिटी, तो कहीं पर क्या ग्राफ कट हो रहा है क्या, क्या इसकी कंटिन्यूटी है वो टूट रही है क्या? कंटिन्यू टूट का मतलब ग्राफ कहीं से कट हो गया, कहीं वैल्यू जीरो हो चुकी, नहीं साहब यहाँ तो जो भी है नॉन जीरो है, जैसी भी है, हर जगह इसकी वैल्यू कैसी है, कुछ न कुछ है। इसका मतलब यहाँ डिस्टेंस के साथ जो चाहे तो इजी हो चाहे कौन सा वीजी, दोनों कंटिन्यूअसली वेरी कर रहे हैं, डिसकंटिन्यूअस नहीं है। यानी यहाँ पर दूरी के साथ इजी और वीजी का सतत रूप से परिवर्तन हो रहा है, एस यानी टूट के रूप में नहीं आ रहा है। इसलिए इसमें अब ऑप्शन आपको देखना पड़ेगा कि कौन सा इसका सही होगा। देखो आप दो इसमें दे रखे हैं स्टेटमेंट कि v का r के साथ वक्र कैसा, असतत, E का r के साथ कैसा, दोनों ही कैसा गलत है भाई। होता किस प्रकार से है, कंटिन्यूअस इसका चेंज, तो आंसर कौन सा कह रहा है, both A and B are wrong, होना भी यही चाहिए। सही क्या था, दोनों ही डिस्टेंस के साथ कंटिन्यूअसली कैसे वेरी करते हैं। बढ़ते हैं क्वेश्चन थर्टी पे आओ। थर्टी क्या कर रहा है, किसी कण की गतिज ऊर्जा उसकी कुल ऊर्जा का कौन सा अंश होगी जबकि Simple Harmonic Motion करते हुए कण का विस्थापन इसके आयाम का कितना एक चौथाई है। ओके, तो सबसे पहले अपन आते हैं किसी कण की काइनेटिक एनर्जी उसकी कुल ऊर्जा का कौन सा अंश होगी। तो Simple Harmonic Motion में आप मुझे बताओ उसकी टोटल एनर्जी कितनी होती, ई बराबर हाफ के ए स्क्वायर, हाफ के ए स्क्वायर, सही है। अब आपसे बोला क्या जा रहा है कि जब विस्थापन कितना उसके आयाम का एक चौथाई है, यानी x is equal to A by four जब है तब उसकी काइनेटिक कितनी है। तो x के रूप में आप पहले इसकी u निकाल लो ना, u कितनी होती है हाफ के एक्स स्क्वायर, x कितना है a by four, तो कर दो उसको a स्क्वायर अपॉन कितना सिक्सटीन। अब ये तो क्या थी इसकी e, तो हमारे पास e अपॉन सिक्सटीन बच्चों क्या बन गई, पोटेंशियल आ गई, और ये इसकी टोटल है। अब अगर u इसकी e बाई सिक्सटीन है तो काइनेटिक कितनी हुई, e में से घटा दो उसको तो कितना पंद्रह बटा सोलह e, सिंपल सा केस हो गया। काइनेटिक कितनी आई, मैं इस e में घटा दूं देखो, क्योंकि दोनों का सम कितना था वो तो e था ना, तो अगर e में से मैं यहां करता हूं माइनस कितना e बाई सिक्सटीन, तो इसको सॉल्व करने पे हमारे पास वैल्यू कितनी है फिफ्टीन अपॉन सिक्सटीन ई। ये लो साहब, तो पूछा के कितना आंसर हो तो के अपॉन ई इज इक्वल टू कितना आया फिफ्टीन अपॉन सिक्सटीन, बिल्कुल सही है। बढ़े आगे क्वेश्चन को।
थर्टी वन देखो, ये केपलर का सिंपल नियम है, जहां आप जानते हो कि सन के सेंटर और जो आपका सैटेलाइट है या प्लैनेट है, उनके दोनों सेंटर है, उनको जो लाइन मिलाती है वो समान समय में समान क्षेत्रफल तय करती है। तो यहां तो क्वेश्चन क्या कर रहा है कि एक दे रखा डायग्राम में उपग्रह के सूर्य के चारों ओर इलिप्टिकल पाथ में मोशन शो कर रहा है, छाया के दोनों भागों के एरिया समान है, जब दोनों एरिया समान है तो समय भी कैसे समान है। आप पढ़ते हैं वहां पर समान एरिया समान समय में तय किया जाता है। बिल्कुल थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, इसमें समय देने की जरूरत ही नहीं है। आओ नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या क्वेश्चन है, एक स्मॉल एम द्रव्यमान के पिंड को धरती की सतह से अनंत तक ले जाने के लिए आवश्यक गतिज ऊर्जा कितनी है। धरती के सरफेस पर है, कोई समस्या नहीं है। मान लो अर्थ, अब सब पढ़ चुके हैं, अब कोई इश्यू है ही नहीं। मान लो यहाँ इसकी सरफेस पे अर्थ की आर रेडियस है, इसका मास कितना कैपिटल एम है, और यहाँ मैंने स्मॉल एम मास रखा। सबसे पहले आप इसका यू निकाल लो, कितना है देखो, मैं ये है माइनस का G capital M small M M by कितना आर, इसको अपन क्या लिखेंगे वही जी आर स्क्वायर. इसको सोल्व कर दूं तो मेरे पास वैल्यू कितनी, माइनस का कितना एम जी आर. अब ये जो एनर्जी है इतनी ही तो आपको देनी पड़ती है बाहर से, तो आपने पढ़ा था इसको कि इसकी एस्केप एनर्जी कौन सी है, ई एस्केप, वो है इसकी कौन सी बाइंडिंग एनर्जी, वो है कितनी माइनस ऑफ यू, तो उसको जस्ट प्लस कर दो बच्चों, तो आंसर कितना आपका एम जी आर, ये लो आंसर आ गया। सही है, रुकना नहीं है, बढ़ो आगे, क्योंकि देखो neet जो है ना उसमें जो आप क्वेश्चंस करते हैं तो physics में जितना समय बचा करके आप निकाल लेते हैं ना, वो ही आपकी chemistry में और biology में मार्क्स को इंक्रीज करने में काम आता है। और इसमें जितना फास्ट क्वेश्चन कर पाएंगे ना उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल है। तो आते हैं क्वेश्चन आपका थर्टी फोर। देखिए साहब, एक कण की Simple Harmonic Motion का आवर्तकाल कण की एक ही बिंदु पर निरंतर स्थितियों के बीच, यहां जो लिखा है उसको थोड़ा सा पढ़ें इंग्लिश में, time between consecutive appearance of the particle at a particular point, यानी इसका मतलब क्या है, क्वेश्चन को देखें आप। जैसे अभी अपन ये पढ़ रहे थे ऐसे, ये सबका रूप यहीं से सारा खेल है, एस एम सारी यहीं से समझ आती है। तो मान लो इसमें पार्टिकल कह रहा है कि एक इस पूरी एस समय आवर्तकाल को हमें डिफाइन करना है, जिसमें एक पॉइंट को वो दो बार क्रॉस कर रहा है, उनके बीच का समय टाइम पीरियड है, उस रूप में आपको डिफाइन करना है। फिर समझ लो, जैसे यहां कौन सा है पॉइंट, ये पॉजिटिव एक्सट्रीम, ये कौन सा नेगेटिव एक्सट्रीम, ये कौन सा आपका मीन। तो देखो जाकर के आना तो मीन पॉइंट से वाप-, गया पार्टिकल वापस आया, क्या इस मीन पॉइंट से जाकर के वापस आना, इसका मतलब मीन पॉइंट को आपने क्रमागत रूप में दो बार क्रॉस कर दिया ना, परंतु ये तो उसमें कितना टी बाई टू आना, ये तो आवर्तकाल का आधा है। आप मान लो यहां से इस तरफ गए तो भी नहीं हुआ, परंतु आप समझें कि अगर मान लो पॉजिटिव एक्सट्रीम है, आप यहां से इस तरफ गए वापस यहां गए, एक आवर्तकाल हो गया। पॉजिटिव एक्सट्रीम, इसके अलावा कोई पॉइंट नहीं है इसमें। अब इसके ऑप्शन में आओ, देखो ये कह रहा है the mean position of, तो मीन से आप गए वापिस वहां गए, यानी दो बार एक ही पॉइंट को क्रॉस करने के बीच का समय टाइम पीरियड रूप में डिफाइन करना है, तो वो किसका है, एक्सट्रीम पोजीशन का। पर ध्यान देना यहां लिखा एन एक्सट्रीम, इंग्लिश में थोड़ा ध्यान दो, एन मतलब एक एक्सट्रीम पोजीशन, दोनों नहीं, ऐसे नहीं कि आप यहां से यहां गए तो टी बाई टू हुआ, एक ही एक्सट्रीम पोजीशन को वापस, यानी एक ही पॉइंट को आपको कंसेक्यूटिवली पार करना है, तो इसलिए इसका आंसर कौन सा आएगा, सेकंड आएगा। बहुत लैंग्वेज के हिसाब से अच्छा क्वेश्चन है। बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो, यहाँ किसमें है क्वेश्चन क्या है कि एक कण का सरल आवर्त गति के एक आवर्तकाल में कण द्वारा तय दूरी कितनी, अभी पढ़ी थी कितनी, फोर ए ए ए ए ए हो गया क्वेश्चन। बढ़े आगे thirty five thirty six, simple harmonic motion के एक आवर्तकाल में औसत त्वरण का मान कितना था, अभी हमने पढ़ा था कि एक आवर्तकाल में जब पार्टिकल यहां से यहां से वापस आता तो एवरेज वेलोसिटी क्या थी, जीरो थी, तो एवरेज एक्सेलरेशन में कितना, शून्य है। कौन सा क्वेश्चन आया, फोर, पहले बात कर चुका हूं इस बारे में, इसलिए समय देने की आवश्यकता नहीं है। बढ़ो आगे क्वेश्चन थर्टी सेवन बाओ, इसमें क्वेश्चन क्या देखो कि एक कण की गति है x equal to A sin omega t plus B cos omega t द्वारा दी गई है, तो कण की गति किस प्रकार की है, इसको भी अपन अभी जस्ट पढ़ा था। ए साइन ओमेगा टी, मैंने आप बताया था ये कौन सा ए, फिर कौन सा ये बी, आपने इसको नेट निकाला था कितना था, ये था आपका एम्पलीट्यूड ए आर, क्या था बोलो साहब, ए स्क्वायर प्लस कौन सा बी स्क्वायर का रूट, याद है। तो ये इसका एम्पलीट्यूड है, और इसकी फिर अपने निकाली थी एंगुलर वेलोसिटी वगैरह, तो यहां तो अपना काम तो हो चुका ना। तो ये एक Simple Harmonic Motion है, पर इसका एम्पलीट्यूड कितना है, वो है A square plus B square का रूट, तो आपका आंसर कौन सा, फोर। बिल्कुल कोई समस्या वाली बात नहीं है, यानी दो एस एस एम का सुपर इंपोज है, ठीक है भाई। बढ़ो आगे, क्वेश्चन थर्टी एट, थर्टी एट है कि अक्ष अक्ष के अलोंग कण का विस्थापन कितना है, x equal to A sine omega t से दिया जाता है, तो कण की गति किस प्रकार की है। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही बिंदास क्वेश्चन है, तो इसको थोड़ा हम सॉल्व कर लें। आपको दे रखा है x is equal to A Sine square omega t. Sine square omega t कितना होता है, वन बाई टू। मैं इसकी वैल्यू पुट करूँ ना, देखो ए तो लिखूं बाहर, ये है कितना वन बाई टू माइनस कितना वन बाई टू और ये कोस टू ओमेगा टी, सब जानते हैं, नहीं जानते हैं तो जान ले भाई। अब इसको मैं लिखूं तो कितना ए बाई टू माइनस कितना देखो ए बाई टू और ये हुआ कोस टू ओमेगा टी। बात सही है, यानी इसका विस्थापन समीकरण हमारे पास जो रियल में है, जो इसका मूल है Simple Harmonic Motion. मैंने अभी पीछे वर्ड काम में लिया था कि सारे प्रकार के ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस का जो रूट है ना, आधार है, मां जो क्या है वो साइन थीटा है या कोस थीटा के रूप में है। तो साइन कोस के रूप में अपन इसको कन्वर्ट कर लिए हैं। अब ऐसे में देखो जो ये हमारे पास इक्वेशन थी उसमें ये किसी टाइम के बाद अपने आप को रिपीट तो कर रही है, पर आप यहाँ पे एक बात पढ़ते हो कि एक्स से अपन क्या निकालते हैं, वेलोसिटी, वेलोसिटी अपन निकालते हैं क्या इसका एक्सेलरेशन, जो माइनस का ओमेगा स्क्वायर इंटू एक्स आना चाहिए। अब इसमें एक्स से पहले अपन v निकालेंगे तो इसमें ए बाई टू का तो कितना जीरो हो जाएगा डिफरेंशिएशन, यानी आप जब इसमें f निकालेंगे तो कभी भी वो इस x के नेगेटिव के प्रोपोर्शनल नहीं आएगा, पर एक पीरियोडिक फंक्शन है, पर ये Simple Harmonic Motion नहीं है। पर ध्यान देना इसमें ये इसका है क्या ओमेगा डैश, जिसको अपन लिख रहे हैं कितना टू ओमेगा, इससे इसका मैं निकालता हूं टाइम पीरियड टी डैश कितना टू पाई अपॉन कौन सा ओमेगा डैश, तो वैल्यू कितनी है टू पाई अपॉन ये कितना था हमारे पास टू ओमेगा, इसको उड़ा दो तो पाई बाई कितना ओमेगा। यानी ऐसे फंक्शन डबल फ्रीक्वेंसी और हाफ टाइम पीरियड के पीरियोडिक फंक्शन है, बट ये एस एच एम को शो नहीं करेंगे। बिल्कुल बहुत बिंदास प्रश्न है, तो इसलिए इसका आंसर देखो क्या आएगा। देखो इसमें क्या लिखा है, टू पाई अपॉन ओमेगा आवृत्ति की Simple Harmonic Motion. इसका आंसर देखा फर्स्ट क्या लिखा देखो साहब कि ओमेगा अपॉन पाई आवृत्ति की Simple Harmonic Motion ये गलत है। इसका आंसर कौन सा आएगा, ये एक नॉन Simple Harmonic Motion है, ये इसका आंसर है बच्चों थर्ड। इसका करेक्शन है एक, वो अपन कर लेंगे कि हो जाता है लिखने में, कोई दिक्कत नहीं है। बढ़े आगे क्वेश्चन में, अगला क्वेश्चन है बिल्कुल सिंपल है। देखो दिए गए फलन में से सरल आवृत्ति को कौन शो करेगा, इसके लिए मैंने कहा था अभी आपको, पहले x है, इससे अपन v निकालेंगे, v से अपन निकालेंगे f। अगर ये जो f है प्रोपोर्शनल टू माइनस का x आ जाए, वो फंक्शन Simple Harmonic Motion को शो करेगा। इसमें सिर्फ और सिर्फ इसको फॉलो करेंगे, फर्स्ट और थर्ड चेक करेंगे आप, आ जाएगा इसका आंसर। बढ़े आग, आगे क्वेश्चन 40, 40 में बिल्कुल आपका सामान्य क्वेश्चन है कि एक उपग्रह दीर्घवृत्ताकार कक्ष में सूर्य के चक्कर लगा रहा है तो किस बिंदु पर उपग्रह की रेखीय चाल कैसी अधिकतम होती है? तो यहाँ पर ये तो है क्या सन, इसके अराउंड ये कोई सैटेलाइट मूव कर रहा है, तो ऐसे में आप जानते हो कि इस प्रकार की मोशन में इसका एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट रहता है, तो m तो वैसे ही कांस्टेंट है, तो v इंटू are कैसा हुआ कांस्टेंट, ये है आपका कांस्टेंट। तो मैं यहाँ पे v निकालता हूं तो कितना प्रोपोर्शनल वन अपॉन आर, जहां r कम से कम है वहां इसकी स्पीड कैसी है मैक्सिमम। तो आपसे पूछिए कि चाल मैक्सिमम कहाँ है, जहां उसकी पोजीशन सबसे पास है। तो आप देखो जब बी पे है डिस्टेंस ये है, सी पे डिस्टेंस ये है, डी पे कौन सी है और ए पे कौन सी है, तो ए पॉइंट पे इसकी स्पीड सबसे ज्यादा है। तो आंसर कौन सा है इसका, फर्स्ट। बढ़े आगे, आइए साहब क्वेश्चन नंबर 41। 41 बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। दो सैटेलाइट हैं, two satellites of earth S1 and S2 are moving in the same orbit, then mass of S1 is 4 times the mass of S2, which of the following statement is true? दो उपग्रह हैं, दोनों समान कक्षा में। वेरी गुड, ये इस क्वेश्चन का हिंट है। देखो मान लो ये तो है सन या कोई प्लानिट मान लो, इसके अराउंड कोई एक सैटेलाइट मूव कर रहा है जिसका मास कितना स्मॉल एम है, इसकी अपन पढ़ते हैं ऑर्बिटल स्पीड कितनी, root G capital M by small R. ध्यान दो, जो इसकी ऑर्बिटल स्पीड है ना वो सैटेलाइट के मास पे डिपेंड नहीं कर रही है। क्वेश्चन था दो सैटेलाइट आपके पास है, एक एस वन है, दूसरा कौन सा एस टू है, दोनों के मास कैसे, इसका मास एम कितना है, इसका फोर एम, पर दोनों सेम ऑर्बिट में है, इसलिए इनकी ऑर्बिटल स्पीड कैसी है, सेम है, बराबर है, अलग-अलग नहीं आएगी। तो पीछे आए और देखें इसका आंसर कि एस वन और S two are moving with the same speed. Reason क्या था, मास पे इसकी ऑर्बिटल स्पीड है वो डिपेंड नहीं करती। तो आंसर आपका सी हो गया। क्वेश्चन 43, तो 43 में है एक कृत्रिम उपग्रह जो पृथ्वी के चक्कर लगा रहा है का वेग पलायन वेग से आधा है, तो उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई कितनी है? क्वेश्चन कह रहा है एक कृत्रिम उपग्रह जो पृथ्वी के चक्कर लगा रहा है का पलायन वेग का जो कक्षीय वेग है, यानी उसकी जो v है वो कितनी है बच्चों, V E by two, V E by two. अब ये है का अर्थ की सरफेस से किसी हाइट पर है, जैसे मान लो ये अर्थ है और यहां से किसी एच हाइट पे कोई सैटेलाइट मूव कर रहा है, तो ऐसे में इसकी जो अपन पढ़ते हैं कक्षीय स्पीड कितनी होती है, देखो ये होती है जी एम अपॉन कितना आर बा आर प्लस एच, इसका रूट इज इक्वल टू ये वन बाई टू इंटू बच्चों कितना होता है, ये है एस्केप स्पीड जो कि है root two G M upon कितना आर। अब इसको सॉल्व कर दो, आप इसका स्क्वायर करो, स्क्वायर करने पे देखो ये इससे कैंसिल और कर दो इसको बाय फोर, फिर हमारे पास वैल्यू तो कितनी आई, ये है जी एम अपॉन कितना R plus H is equal to one by four into कितना देखो two G M by R, ये हमारे पास वैल्यू है। जी एम से जी एम कैंसिल, इसको उड़ा दो इससे कितना टू, तो देखो आर प्लस एच बराबर कितना हो गया टू आर, तो एच कितना आ गया आर। चलो आंसर। ओनली यहां तो गिवन वैल्यू पुट करनी है, कोई कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन यहां पे नहीं है, सिर्फ फॉर्मूले पे टिका हुआ क्वेश्चन है। ओके, आइए क्वेश्चन नंबर 44 पर। ये बेसिक क्वेश्चन है जिसमें सामान्य सी बात है, देखो यहाँ काइनेटिक हमेशा कैसी पॉजिटिव होती है, काइनेटिक एनर्जी है, और you negative में कैसी होती है आपको जानकारी होती है ना, यू जो है वो टू ई के बराबर है, नेगेटिव में है दोनों में, तो सबसे बड़ी नेगेटिव में ये ज्यादा है, ये कौन सी आपकी यू, ये कौन सी आपकी ई टोटल एनर्जी, ये कौन सी टोटल है, यानी काइनेटिक हमेशा प्लस की है, और ये कौन सी पोटेंशियल और कौन सी मैकेनिकल हमेशा कैसी नेगेटिव में होती है, दो नीचे आएंगे। अब ओनली चेक करना है ए कौन है, बी कौन है, सी कौन सा है। तो आप देखिए A and B are the kinetic and potential, A and B are kinetic and potential, कोई समस्या नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, अच्छे से आपको आनी चाहिए। देखो दो क्वेश्चन 42 और 45, दोनों क्वेश्चन बड़े बेहतरीन हैं, इनको अपन और सॉल्व कर लेते हैं। 42 का जो क्वेश्चन है उसमें आप पढ़ें, Earth is revolving around the sun. If the distance of the earth from the sun is reduced to one by four या one fourth of the present distance, then the present year length is reduced by. ये प्रश्न देखो केपलर्स लॉ पे पूरा का पूरा टिका हुआ है, पर इसी लैंग्वेज के अपने neet में दो तरह के प्रश्न बनते हैं। कैसे, ध्यान दें आप। मान लो ये सन है और सन के अराउंड अर्थ मूव कर रही है, तो अब इस अर्थ की आप जानते हैं अपनी एक्सिस के अबाउट रोटेशन है, अर्थ का अपनी एक्सिस रोटेशनल एक्सिस उसके अबाउट रोटेट भी कर रही है, साथ में ये क्या कर रही है, घूम भी रही है। आप जानते हैं ये अपनी एक्सिस के अबाउट जो एक वन डे जो है, एक दिन जो पूरा करती है, उसका समय कितना होता है टी, वो होता है 24 आवर्स। परंतु यही अर्थ सन के अराउंड जब एक चक्कर पूरा करती है तो 1 ईयर बनता है, उसका टी कितना है वो अपन कहते हैं 1 ईयर।
तो एक क्वेश्चन आता है कि अचानक अर्थ की रेडियस है वो रिड्यूस होकर के हाफ हो जाए, वन फोर्थ हो जाए, तो द लेंथ ऑफ डे लंबाई दिन की कितनी हो जाएगी, वो अलग प्रश्न हो गया। परंतु यहाँ पूछ क्या रहा है, यहाँ कह रहा है अगर सन और अर्थ इन दोनों के बीच की डिस्टेंस अपने कितनी वन फोर्थ कर दी, तो ये किसके लिए, इसके लिए क्वेश्चन बनेगा। यहाँ वाले केस में आप जानते हो जब रोटेशन हो रहा है तो उसमें बेस क्या, बेस उसमें होता है क्या, उसकी रूट क्या होती है, वो है कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम। और यहाँ पे आप कौन सा काम में करेंगे, Kepler's law, Kepler's third law. तो अब कोई इश्यू है नहीं, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन हो गया। बस ध्यान देना कि ये अलग क्वेश्चन है, ये अलग क्वेश्चन है। जैसे इस वाली बात करते हो ना, इसमें क्वेश्चन कैसे करना होता है, अपन पढ़ते हैं जे इज इक्वल टू कौन सा, आई ओमेगा, अपनी अक्ष के अबाउट, तो एज ए स्फीयर बिहेव करेगी दो बटा पांच एम आर स्क्वायर, मास पर थे कांस्टेंट, तो जे यहाँ पर किसके प्रोपोर्शनल हुआ, जे वैसे कांस्टेंट है पर ये किस पे डिपेंड कर रहा है, देखो आर स्क्वायर और इसको कर दूं यहाँ टू पाई अपॉन टी, तो आर स्क्वायर अपॉन टी। अब ये है क्या बच्चों, कांस्टेंट, तो इसका मतलब टी प्रोपोर्शनल टू कितना हो गया, आर स्क्वायर हो गया। अब आर कम करेंगे या ज्यादा करेंगे उस, उसके अकॉर्डिंग दिन की अवधि कम या ज्यादा हो सकती है। मेनली क्वेश्चन आता है कि वन हाफ कर दो तो आराम से इसे कर सकते हो, बोलो। तो वो अलग क्वेश्चन है। ये वाला क्वेश्चन क्या है, इसमें केपलर का नियम है। तो यहां देखें इसमें कैसे करना है, तो आप जानते हैं केपलर्स लॉ के अकॉर्डिंग टी स्क्वायर प्रोपोर्शनल कितना आर की पावर थ्री, और मुझे टी निकालना हो तो देखो टी हमारे पास हो गया आर की पावर थ्री बाई टू। बस अब मैं लिखूं इसको टी डैश अपॉन टी बराबर कितना, आर डैश अपॉन आर, इसकी पावर कितनी बच्चों, थ्री बाई टू। अब इसमें आर डैश कितनी है, one fourth, R by four, तो यहां मैं लिखूं R by four upon R, R से आर कैंसिल, वन अपॉन फोर रहा ना, तो ये देखो साहब वन अपॉन फोर है, इसकी पावर कितनी हो गई, थ्री बाई टू। अब mathematics में जब आप क्वेश्चंस करते हैं यहां पर तो मोस्टली इस प्रकार के डाटा आपके पास आ जाते हैं, तो ध्यान दें आप अच्छे से कि कहीं पर भी आपको सॉल्व करना हो x की पावर कितना थ्री बाई टू, तो इसका वैल्यू कितना होता है x रूट एक्स, इस तरह से इसको ध्यान रखें आप। मान लो मैं लिखता हूं यहाँ पे कितना फोर, ये फोर है, इसकी पावर आपको सॉल्व करने कितनी थ्री बाई टू, तो वैल्यू कितनी आई फोर रूट फोर, यानी कितना फोर और रूट ऑफ फोर कितना टू, तो आपका आंसर कितना हो गया इसमें, ये एट हो गया। देखो कहीं पर भी आए उसको ऐसे सोल्व करना है। तो ये पावर बच्चों है किस पे, वन पर भी है, तो वन रूट वन तो वन हो गया, ये इस पर भी है कितना फोर रूट फोर कितना हो गया एट हो गया, तो आंसर कितना आ गया वन अपॉन एट। अब इसे सोल्व करेंगे बच्चों तो टी डेज हमारे पास कितना है टी बाई एट, बस क्वेश्चन आपका रेडी है।
अब पर यह है कि वन ईयर अपॉन एट, एक साल की तुलना में अब कितना उसका वन एट्थ हो जाएगा क्या, उसकी घूमने की अवधि। तो वर्तमान वर्ष की तुलना में कितना वन बाई एट हो जाएगा। अगर प्रश्न ये होता ना कि अर्थ अगर अपनी रेडियस को रिड्यूस करके हाफ कर लेती है तब टी कैसे आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, तो इसमें अपन हाफ करते ना तो कितना वन फोर्थ, कितना वन फोर्थ, यानी इसको सोल्व करते हैं आप देखो तो यहाँ से अपन लेते हैं ना बच्चों कि T dash upon T is equal to ये हो गया आपका आर डैश अपॉन आर है, इसका कौन सा स्क्वायर कर दें कि आर बाई टू का स्क्वायर कितना वन बाई फोर, येलो सा वन बाई फोर, तो इससे आपने सोल्व किया तो टी डैश कितना टी बाई फोर आया ना। अब टी कितना होता है ट्वेंटी फोर अपॉन फोर कितना सिक्स, तो जो दिन की अवधि पहले छह घंटे थी अब कितनी रह गई सिक्स आवर्स, कितना घट गया एटीन। दोनों तरह से पूछ सकता है। तो क्वेश्चन बहुत अपने आप में विशिष्ट है, प्यारा प्रश्न है, आपको ये अच्छे से आना चाहिए। ओके, देखें आप क्वेश्चन क्या कर रहा है कि planet has mass one tenth of that of earth while radius is one third that of earth. तो जो दे रखा है उसको पहले लिख दो मैं यहां पर कि mass of planet M P is equal to M E by ten. इसका मतलब मैं इसको ऐसे भी तो कर सकता हूं ना, mass of earth is equal to ten times of the mass of planet. Very good. दूसरा रेडियस कितना वन थर्ड ऑफ अर्थ, तो radius of planet is radius of earth by three, और इससे पर निकालते हैं रेडियस ऑफ अर्थ, तो बच्चों कितना हुआ थ्री रेडियस ऑफ प्लानेट, ये गिवन है। फिर क्वेश्चन क्या कर रहा है, if a person can throw a stone on earth surface to a height of 90 metre, एक व्यक्ति किसी वस्तु को अर्थ की सरफेस से 90 मीटर की ऊंचाई तक फेंक सकता है, देन ही विल, यानी वही व्यक्ति, और ही का मतलब यहां पर यह हो गया कि जिस स्पीड से वो अर्थ पे फेंक रहा था उसी से कहां फेंकेगा वो उस प्लानेट पे, तो you constant हो गया। बस यहां इसको आप लें constant, able to throw the stone on that planet to a height, तो उस प्लानेट वो कितनी हाइट तक फेंक सकता है वो आपको यहां पर पूछा गया है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप बताओ मुझे कि जो एच मैक्सिमम होती है जब किसी बॉडी को आप वर्टिकली अपवर्ड थ्रो करते हो तो एच मैक्सिमम कितना होता है बच्चों, वो होता है यू स्क्वायर अपॉन कितना टू जी। अब यू स्क्वायर तो कैसा है कांस्टेंट, जब ये कांस्टेंट है तो अब डिपेंड कर रहा किस पे, only proportional one upon g. आप जानते हैं जी जो है वो किस पे डिपेंड करता है, जैसे रिक्वायरमेंट है उसके अनुसार, तो G M by R square, तो आर स्क्वायर जो नीचे था उसको ऊपर ले जाऊं येलो, कोई समस्या नहीं है। तो अब ये कैपिटल जी तो कांस्टेंट है, तो रहा क्या, आर स्क्वायर बाई एम, यानी देखो डिपेंडेंस रही किस पे, अब जो एच मैक्सिमम है किस पे डिपेंड कर रहा है, आर स्क्वायर बाई एम पे कर रहा है, वो दे रखी है अपने को कंपेरेटिवली, पुट कर दो, आ जाओ। मैं लिखूं यहाँ पे देखो H planet by H earth is equal to R, तो पहले कौन सा आर पी अपॉन कौन सा बच्चों आर ई, इसका हमने किया स्क्वायर क्योंकि वो स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है। मास, मास देखो एम बाई एम, पर ध्यान देना मैंने यहाँ लिखा है पहले प्लानेट, तो एम प्लानेट नीचे कर दो, तो ये लो प्लानेट, ये कौन सा हो गया आपका अर्थ। अब वैल्यू पुट करनी है, यदि मैं यही वैल्यू पुट करूं, देखो मैंने आपको यहाँ लिखवा है मास ऑफ अर्थ कितना टेन एम पी, तो मास ऑफ अर्थ यहाँ लिखूं कितना टेन एम पी, तो एम पी से एम पी कैंसिल, यहाँ तो कितना हुआ टेन, यानी देखो इसमें मल्टीप्लाई में आगे तो कौन सा टेन हो गया, और फिर अपन लिखे यहाँ पे आर ई, तो बच्चों आर ई था कितना थ्री आर पी, तो यहाँ लिखे अपन three R P, R P से आर पी कैंसिल, थ्री का स्क्वायर कितना हुआ बोलो बोलो वन अपॉन नाइन, तो ये लो साहब वन अपॉन नाइन। क्लियर, बिल्कुल सलीके से काम होना चाहिए। अब अगर आपको एच पी फाइंड करना है तो कितना देखो आया ten by nine into maximum height of projectile on earth surface that is 90 metre, तो कर दो इसको मल्टीप्लाई, ये लो साहब 90, उड़ाओ इसको कितना 10, करो इसको मल्टीप्लाई इससे कितना 100। तो जो व्यक्ति अर्थ की सरफेस से किसी वस्तु को 90 मीटर मैक्सिमम हाइट पे फेंक पा रहा था, वही व्यक्ति दूसरे प्लानेट पे कितनी एच तक फेंक सकता है, वो है कितना 100 मीटर। तो देखो बच्चों, हमने यहाँ जो ग्रेविटेशन और एस के क्वेश्चंस किए हैं, 45 क्वेश्चंस हैं, सारे अपन क्वेश्चन सॉल्व करे हैं। आप इनके आसपास के सारी थ्योरी को भी हमने यहाँ जो प्रयास किया, वैसे जो पूरा हमने बताया है उसको भी ध्यान से समझें, पढ़ें और फिर और क्वेश्चंस प्रैक्टिस के आप करते रहें। समय बहुत खराब है, अभी corona का टाइम चल रहा है, घर पे रहें, सुरक्षित रहें, अच्छा खाएं, अच्छा पिएं, बड़े जो बुजुर्ग आपके हैं उनके साथ रहें, उनकी सेवा भाव करें। और दूसरा है कि ये जो समय है, क्योंकि एग्जाम तो अपने टाइम पे होनी है भाई, तो उस एग्जाम जब ऑन टाइम पे होनी है तो क्यों ना जो आपके समय रहा है ये, इस समय को आप अच्छे से यूटिलाइज करें, CLC के साथ जुड़ें। आपको पता है आपकी अपनी CLC इलेवेंथ ट्वेल्थ टारगेट, उसमें neet jee सारे प्रकार के बैचेस विद क्रॉस कोर्स भी आपको पता है चल रहा है, सारे प्रकार के बैचेस आपके साथ चल रहे हैं, तो आप उसका उपयोग करें। और neet और jee मेन के जो प्लेयर्स हैं ट्वेंटी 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 के, वो अच्छा अपना परफॉर्म करें। Okay, best of luck, thank you.